क्रश्णा कथाम्रत आजे बिजो दिवस अने विविद मनोर्थी परिवारो द्वारा शिप भागवजी नू पूजन संपन थवा जेरू छे कथा सत्रनों बिजो दिवस भागवजी ना पूजन साथे आरम बतवा जेरू छे सव वैश्णवों जापन बेठाशी आपने आ भागवजी ना पूजन मा सम्मिली थईये भागवजी ना मुख्य मनोर्थी परिवार मा शी निलेश भाई दडुक नो परिवार प्रस्तुच्चे यां एज प्रकारे सह मनोर्थी तरिके भाविन भाई कानाबार नो परिवार पन भागवजी ना पूजन नचनमा अतेर सम्मिली थचे अने आपने सव जापन बेठा चिये त्या मेसी अने भागवजी ना पूजन नुक्रमा मांसी रिते सम्मिली थईये दन्यवान अने अने आपने सव लाई सब मेले आवो गावो बजावो ब्रदंग आज हमारे लाल जुपी परसन आठे सब मेले आवो गावो बजावो ब्रदंग आज हमारे लाल जुपी परसन आठे सब मेले कनक थाल बरफर मुतापल लेल्यों चाबर करवावो सब मेले आवो खरसन आठे बावे, सब मिल आवा नवनव पल्लाव बंदन माला द्वार द्वार बंदन माला द्वार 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 बंदन माला द्वार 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 को जन्म सुनते ही लाग्यों, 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 लाग्यों सुझा से, सुहावना सब मेले, आवो, गावो, बजावो, म्रदंग, छव मेला, आनंद घाना प्रभु को, जन्म सुनते ही लाग्यों, लाग्यों सुझा से, सुहावना सब मेले, नवणवपल्ल, बंदन माला, द्वार द्वार बंदावन, नवणवपल्ल, बंदन माला, द्वार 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 गन प्रभु कोई आन्द गन प्रभु को जन्म सुनत ही लाजो सुजस सुहावन सब मिल आओ, सब मिल आओ, सब मिल आओ प्यारे वल्लब कीजे, प्यारे विठल कीजे, बोलो यमुने महाराणी कीजे प्यारे वल्लब कीजे, प्यारे विठल कीजे, बोलो यमुने महाराणी कीजे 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 बोलो यमने महारानी कीजे जे जे प्यारे वल्लब कीजे प्यारे विट्ट लगीजे अदबूत शी गोंडल एविया धर्मनगरी जे शेहर निया इत्यासिक्ता विश्व भर्मा पंकायली चे वुआ नगर अने एना आंगने शी गोविंद कुझ हवेली नुँ आचारे बरुद्वरा निर्मान मत्रा, कोटा, कडी, अमदावात, सुरस सहितना अनेक नगरों मा निवास करी अने श्रष्टिने पावान करना रा आचारे वर्यों हवे गोंडलना आंगना बिराजीत रही आ भुमीने पावन करवा पधारी रहा छे शी गोविंद कुझ हवेली नुँ आईया नजिकना दिवसोमा निर्मान तारिक पाँचना भुमी पुजन साथे, सिलान्या साथे, गोविंद कुझ हवेली नी निव पड़वा जे रही शे अने ए उपक्रमे यहनी पुजे दादाशी द्वरा आचर पीठे पुजे शीने तिलक आपने सव मांसिस रुपे जैगोश करिये पुजे गोविंद कुझ हवेली न निर्मान अर्थ यहनी पुर्व भुमिकामा सब्त दिवसिय सत्सेंग नू आचार परिवार द्वारा गोंडल न आंगने अध्भूते हूँ आउजन अने विशेपन दसमसकंद सुबोधनी जी नहीत सी क्रिष्ण कथा क्रिष्ण उप चरित्र त्यों मदूर्चे साकर्ना गंगड़ा जेवू गंवे तरस्थ तरुपति काओ एक मीठू जे लागे क्रिष्ण लीला यहीं अग्यार वर्सें बावंदी वस नी लीला छे के जेनो गंवे ते अंस्तम में गंवे ते खोने ती दर्श्थिपाद करो दर्शन करो माणो तो यहां तम जेक विशेशे दानन दावे और एटलेज शी क्रिष्ण चरितामबत कथा आज सत्तर साथे जोड़ी और दसमसकंद नी लीलानू अप्रा रद्यमा संस्था पन दर्शन कोबार्जी जेनो गोहर्धन गोवेंद कंज हवेली नू नजीक ना दूномуस मांज गोंडलन निर्माण सुन्दर मजार नों सुयोग अने कथा सत्तर नों आजे बीजो दिवस नित्य उप्रक्रम प्रमाने आचारवरों पधार्या शी बागोजी नू पूजान आचार पिट बिर्याजीत पुजशी गोर्दनेश जीने पन तीलक माल्याद पनित्यादी अने हवे उन मनो करिश श्री रमेश भाई धड़ुक परिवार्ना कोई स्वजन उपस्तितों इतुमने मन्चस्थ इने आप शिवाने माल्याद पन करवानी बदन करिश एज प्रकारे आधनिया श्री निलेश भाई धड़ुक परिवार्ना बोलोशिवल्लभा धीश की एज प्रकारे श्री हर्याई जी ने मुनि विदन करीश भाई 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 काना बार्नों परिवार आने पुझवास गोस्वामी श्री ग्रधादीश जीने पन माल्याद पन करी बोलोशी वल्लवादी शकी सुन्दर इते मनोती परिवार द्वारा मल्यार पण अने आपना सववती पुझेशिना चरणार विन्मा दन्वत वन्दना आजे मैं आपने के विवय प्रकारे ससंग सत्र नो द्वितिय दिवस्चे चाचार आचार शुरूपों मन्चे सब्राजिश्चे त्यारे आ धाम आ कथा मंडब अलोकिक बने होशे कथा सत्र शुरू था ये पुर्वे थोड़ीक विवस्था संबंधी सूचना नियम प्रमणे साड़ा आठी साड़ा आग्यार आप्रकारे कथा सत्र नो एकली संपुन आर्ती साइतनों विराम आजे साड़ा आग्यारे कथा विराम थासे और इपची आर्ती इत्यादि न उपक्रम सासे साड़ा आग्यार वागे सत्संग बराबर पून थाशे वचेक नानकडों विराम लगबग 10 सावादस वागे आसपास करस्लोस जन्मोस सव उपरांत नानकला विराम सासे जे 84-22 वैश्णोंने नित्य पुजिशिना वरदशी अस्ते स्वर्ती स्वरूपे आचारस्तुरूपोना तेल चित्रो अरपन करी आश्रात प्रदान करवानी जे प्रकरियाचे एवच्चे आवजित कर्शे शी गोविंद कुझ हवेली निर्माणमा घणाबदा वैश्णों गोंडलना जोडाई अने पोताना वित्तिय विनियोग द्वारा गोंडलना आंगडेक सुन्दर अने भवियेवू मंदिर सिद्ध तवाजिरू छे नानमा नानों वैश्णों पन आ मंदिर निर्माणमा सयोगी बनी शेके विलागणी साते पुझेशी द्वारा बे नानी नानी योजनाओ 84 अने 222 वैश्णोंनी स्पुर्ती सांकरता बे उपक्रमों 11,000 रुपयानू मंदिर निर्माणमा योगदान करनार भगवदिय पांच तारिके जारे भूमी पुझन थवाजिरू तरेक एक इट मुकवानों पन एमने आपसी मान तरपती एक विशेश प्रयास आपवा माव चे तो 11,000 बेट करनार 84 वैश्णोंनी स्पुर्ती मा गणी अने आपसी द्वारा सी माप्रुजुन तेली चितर परकरनी न आशिवाद प्रदान करवा माविर्या चे एज प्रकारे एक आवन सो रुपया बेट करी अने आपसी 252 वैश्णोंनी स्पुर्ती साते शी चेक नगर नो गोंडन नगर नो जन आ गोविंद कुझ हवेली निर्माण मा पुतान योगदान करे एवी बावना साथे आवो आजना सफ्तेंग ने शुरू करता पुर्वे तिरन जीव गोस्वामी शी ब्रदादीश जी महोदाईशी एम्भी राजमान चे एमना सुक्ष आजना दिवे कर्था म्रत नो आपने श्रवन परानु करशू आवो प्रतम श्रवन करिये तिरन जीव लालन गोस्वामी शी ब्रदादीश जी महोदाईशी ने आपने तालियोना गड़्यार्तियमना गईकालना वज्राम्रत ने वधाविये अगनी स्वरूप आपने तिया वाग्पती वल्लब वन्सद्ने केवाईशे के प्रत्यक ना वाणीमा स्वतह प्रभू शी वल्लब बिराजेशे अने एवी दिवी रिते आप शी माने एकाले निरोध लक्षन आपने समझावियो और आजे एक नवावी शेश साते आवो शवन करिए पुझ बास्षी व्रद्यादिश जी महोदैशी ने शिगुसाई जी परम दयाल की जै शाम सुन्दर्शियमने महराणी की जै कोपाल लाल प्यारे की जै गिर्राज धरन की जै सच्चिदानन्दरूपाय विष्वत्पत्यादिहतवे तापत्रय विनाशाय स्री कृष्नाय वयंनुमा नमो भगवते तस्मय कृष्नायाद्भुत कर्मने रूपनाम विभेदेना जगत ग्रीडतियो यता श्री वल्लब प्रति निधिम् ते जो राशी दयारणवं गुनादी तम गुना निधिम् श्री गोविनादमाशाय। अत्रे विराजमान परंपूजय ताजी इवं बड़े दादाजी इवं पित्रो चरंड के चरंडार इन में रूपनाम करता हूं उबस्तित करता हूं करता हूं प्रणाम करता हूं एवं उपस्तेत आप सब हमारे धर्मशास्त्रों में जीव के आत्म कल्यान के तीन मार्ग बताए गए है पहला ज्ञान मार्ग दूसरा कर्म मार्ग और तीसरा भक्ति मार्ग परंतु यह कल्युग काल में यह समय में ज्ञान मार्ग और कर्ममारक कर्श्ट ऍसाद्ध कि यह ज्यानमार्ग और करममार्ग कष्ट साथ थी मुए है, पर भक्तिमार्ग कष्ट नहीं है, भक्तिमार्ग से ही ठाकुर जी सरलता से प्रसन होते हैं। परन्तों यहां पे सबसे बड़ा प्रश्ण यह उठता है कि हमारे यह जीव के अंदर भक्ती द्रड कैसे हैं, भक्ती प्रगट कैसे हैं, तो उसका उत्तर बताते हुए, आचायचरण के जेश्ठात्माज, श्री गोपिनाज जी, प्रभुचरण श्री गोपिनाज जी महाराज, आप अपने साधन दिपी का नामा ग्रंथ में आज्या करते हैं, विना भक्त प्रसंगेन, सद्गुरु गृपया विना, श्री भागवत शास्त्रेन, विना भक्ती कथम भवे, अर्थात विना भक्त प्रसंगेन, अर्थात भक्त के प्रसंगे बिना, सतसंगे बिना, भगवदियों के संगे बिना, वश्णवो हमारे जीवन में भगवदियों का संग करना, सत्संग करना बड़ा ही आवश्यक है आप वारताजी में देखें आच्छा एक चलंड के सेबक वासु देवदास चक्डा एक दिन की बाते वासु देवदास चक्डा नदी में नहा रहे थे बहुत पानी उचाल उचाल के मस्ती में अभिमान की मस्ती में नहा रहे थे उनको यह बात का अभिमान था क्योंकि उनने हजार मन का चकडा उठा के फेका था और सैनी को और हाकिम को उनने मारा था इसलिए उनको अपने बल पे बहुत अभिमान तो अभिमान के रस में, अभिमान की मस्ती में वो ना रहे थे और कृष्ट्रदास मेगन बाकी सब सेवक भी महा पे ना रहे थे तो कृष्ट्रदास मेगन ने कही कि आप थोड़ा मात्रा में ना आई है, हम सब भी महा पे ना रहे हैं तो वासोदेवदास चकड़ा ने सोचा कि इसने मुझे तोका कैसे तो यह गुस्सा करके वासोदेवदास चकड़ा ने क्रिश्ञ दास पर हाथ हुठाया परन्तु क्रिश्ञ दास मेंको श्य आज़का रुपा का बल तो उनने वासुदेवदास के दोनों हाथ पकड़ लिये और वासुदेवदास ने बहुत प्रयतना किया, बहुत बल लगाया पर कृष्णदास मेगन ने छोड़ नी पाए फिर उसके बाद अपनी हारमान के वर्शान तुए और वासुदेवदास ने पूछी कि तुम्हारो नाम का है तब कृष्णदास मेगन ने कही कि मेरा नाम कृष्णदास है शिवल्लभाचारिय जी जगदगुरु शिवल्लभाचारिय जी का मैं सेवक हूँ तब वासुदेवदास ने बूची कि अगर यही यह जीवी इतनों बल्शाली है तो यह कि स्वामी कैसे हो तो वासुदेवदास ने कहीं कि मुकूश आचाय चरण के दरशन कर वे आए तब कृश्दास मेगन और वासुदेवदास चकड़ा दोनों आचाय चरण के दरशन कर वे आए और वहाँ पे दमलाजी भी बिराज रहे थे तो आचाय चरण ने दमलाजी को कही कि देख दमला जाको भगवदीय हाथ पकड़े वाको संसारी पार उतारे तो कृश्दास मेगन ने वासुदेवदास चकड़ा जी को हाथ पकड़ो उनको संग हुओ तो वाके भागगे कि कहा कही है और फिर कृश्दास मेगन और वासुदेवदास जी आए और वासुदेवदास जी ने कही कि जराज अब मैं आपके सेवक हूँ हम मैं आपके शरण में आयो और मों शरण लीजिये, तब आचाय शरण ने कही कि तुमकू तो अपने अभिमान ये थेखाई थो, अपने बल पे अभिमान तो मेरे शरण महा कि क्या को करोगे। तब वासो देविदास ने कही कि जेराज, जब यह भगवदी आने कृष्णदास मेगन्ने मेरो हाथ पकड़ो तब मेरो सारो अभिमान नश्ट हो गयो मेरे अंदर भक्ती प्रगट हो गयी तो आप अब में को शरण लिए तब आचाय शरण प्रसंद हो कि पासुदेवदास जी को ब्रह्म समन करवायो और यहां आग्या करी कि पहले तुम अभिमान के मस्ती में छके रहते और अब से तुम भगवद सेवा के मस्ती में छके रहोगे तो याली तुम्हारो नाम वासुदेवदास छकड़ा तो वैश्णवो यह वारता जी से अपन को यह पता चले कि वो कृष्टदास मेगन जो भगवदिया हैं आचाय जी महाप्रभू की सेवक हैं उनको उनने वासुदेवदास जी को हाथ पकड़ो वासुदेवदास जी ने उनको संग कियो तो वह उनके मन में भक्ती जागरू हो वह वल्लब के सेवक बने हैं तो अगर अगर अपन भगवदियों को संग करें सतसंग करें तो अपन के मन में भक्ती जागरूत हो गए है क्यूंकि अपन के जीवन में सतसंग करनो बड़ा ही आवश्यक है और वश्यक वो सतसंग अर्थाथ अपन वारताजी लेके बैटके अपन पढ़ लेए इतनों ही नहीं सतसंग अर्थाथ सतत्वों का संग, सत जनों का संग, सत वानजनों का संग, सत किर्टनों का संग, सत मननों का संग, सत गरंथों का संग तो यह जित्ते भी सत्तत्म है, वो श्री ठाकूर जी का ही स्वरूप है तो अगर अपन संक्षिप्ट में देखें, तो जिसके संक से हमारा मनौ श्री ठाकूर जी में लगे, उसका नाम है सतसंग तो वर्ष्टवो अपन को यह सत्संग करनों ही चाहिए लित्य करनों चाहिए सत्संग बड़ो यावश्य है कि अपन को भगवदियन को संग करनों चाहिए वारता जी पढ़नी चाहिए तो अपन सब सत्संग करें यही मंगल भावना के साथ और आज यह विशय को तो बड़ो वस्तार है, बाकि जब समय मिलेगो तो अपन यह पर बात चर्चा करेंगे, तो अपन यह कृष्ण कथामृत कथा श्रवन करके, यह कथा श्रवन करवे से अपने मन में जो भक्ती उत्पन होगी, तो अपन यह ध्यान से यह कथा श्रवन करे तो यही मंगल भावना के साथ मैं अपने बाग पो शुपू श्री आचाय चरन के चरन आर्विन में विरान दू बोदो शिव अल्ला भादी शकी जै श्री कुसाई जी परम दयालकी जै जेहो थाड़ी उना गड़ाटी वधावियन थी लागते हो आपने छोटी छोटी गईया छोटे छोटे गवाल छोटो सो मेरो मदन गोपाल आचारे तो चेशाईब शेली वस्तू नथी हा ए बीजिना संसकारो छे लालन द्वारा अद्बूत रिते ज्यान कर्मने बक्ती मा भक्ती योग स्रेश्ट चे अने भक्ती प्राप्ती माटे ससंग अनिवार्य चे ए फलसूती सुरूपे संदेश करतू अद्बूत वस्तू देवदार्स चकडानी कथा साथे दिविय वजिनाम्रत तालियोलां गटगारा ती फरीर वधावी आपने अनि अवाज दिविय वजिनाम्रत आपना रुदिग माती हमेशा स्पुटितता तारीन आपने करनों आपना हईया पावन्ताई एवी विंती साथे पुना अप्शिवान नाशी चोणुमा दन्वत वन्ना सवजनों गोविंद कुझ हवेली आपने वाद थे कि गोंडल नगरी पुना पावन्त वाजेरिये शे शी वल्लवनी पधरामनी गोंडल मुका में वर्षों पची लगबग एक पेड़ी नुवन्तर 25 वर्षे आपने त्यांके ये पेड़ी बदलाई तो पुझे पाशी दामोदलाल जी महराश्षी विजे कुमार जी आज ती 25 वर्ष पुरू ये निवास करता था अने वरी फरी ने 25 वर्षे एक पेड़ी बदलाता पुना गोंडल दी वाज़नों सश्टी पर करपा दान साथे शी गोविंद कुझे हमेली आपना पुझे पित्रुचरण ना स्मृतिमा गोंडल खाते हावेली निर्मान थावाजे इरूचे ने हावेली निर्मान ना उपक्रमे वैश्णोवना जीवनमा संस्कार प्रेर्दित करवानी भावना साथे वो दिवे वो सत्संग सत्र ने जेना वक्ता पन आपना आच्माज एवा पुझे पाची गोवर्जनेश्ची महो दैशी शी दर्शन बावा अधा रस्नूस रस्पान करावता हो यह वो दिवे आउस्सर गोंडल लांगला उपस्तित्र हो चे पुना विरंतिकरिश एक वैश्णोव तरीक एक गोंडल लांगला उदिवे गोविंद कुझे हवेलेनु निर्मान जारे सतुए तरे प्रत्येक वैश्णोव पोतानी दर अपसी द्वारा मुको मावी चे के 11,000 रुप्या निर्मान मा करनार ने 84 वजिस्तों ने शेणी मा गणी अने शिमाप्रजी ने तेलल चित्र आप्षिमान ना अशिरवात तुरुपे प्राप्त तरसे एक जीते 500 रुप्या भेट करनार ने सी गुसाईजी नू तेल चित् पानवी थाईये कथा सत्र नो आजे बीजो दिवस स्याने आचारे वर्यों विराजी चेतरे पुना-पुना चारे आचारे वरों ना शी चोड़ों मा अपना सवना साष्टांग दंद्वत प्रणाम अंगी कार कराऊता बीजा दिवस आ सत्र माटे पुजेश्य ने विरिं अपना मंगलाचरन द्वारा ए विशेवस्तु सात्य आप शिमाने गईकाले कथाने विराम मापेलों संयों गवस ठाकोजी ना प्रगट्याने नंदोस्व न उस्व मनावानी भावना गईकाले पुनन ने थाले लेली आजे आप शिमाने विंति करिया के कर्ष्ट कथा चर गईकाले विरपूर बाउतर विद्धाश्वम ना माता ओने बेनों जे मेमान तरीक्या कथास्वन करवा माटे आविर्या चे आजे पन ये समु अहीं आविवस आप सवनु स्वागत चे अने पुझेशी द्वारा आशिर्वचन ने आशिर्वा सुरूपे आप सवने आज श्री वल्लभाधिश की जै श्रीको साइजी परमदयाद की जै श्राम संदर्श्यमने महरानी की जै श्रीकिरी राज धरन की जै श्रीको पाल लाल प्यार की जै श्री वाग्पत ये नमहाद श्री श्री वाग्पत ये नमहाद श्री गुरु चरन कमले ये नमहाद सचिदानंब रूपाया विष्वो पत्यादिहे साविंदि तापत्रय विनाशाय श्रीक्रश्नायवयो नमो भगवते तस्मये श्रीक्रश्नायाव भुतकर्मने रूपनाल्म विभे देना जगत्री रतियो यतह सांदर्यम निजर्दगतं प्रगतितं स्थिगुडः भावात्मकंने पुन्रो पंचा पुनास्तदं तरगतं प्रावे विशक्स्वप्रिये संस्लिस्टाव भुभयो प्राव्भाव रसमया क्रश्नो ही यत्साक्षिकं प्रुपं दत्तृत्यात्मकं प्रमभी ही देयम सदाव प्रुपं श्रीमत कधासन श्रवणों पयोगे श्रोत्रम्ददव यह तरुनारसाथि कथारसास्वादन मूढचेता गोबाल लालं शर्णं प्रपत्ये गोबाल लालं शर्णं प्रपत्ये गोबाल लालं शर्णं प्रपत्ये स्ट्रिष्न का नयाला की जय मुझे दे दर्शन गिर्धारी रे गिर्धारी रे भु तेरी स्तावरी सुरत पे मेवाली रे मुझे दे दर्शन गिर्धारी रे भु तेरी स्तावरी सुरत पे मेवाली रे मुझे दे दर्शन गिर्धारी रे किर्धारी रे भु तेरी स्तावरी सुरत पे मेवाली रे मुझे दे दर्शन गिर्धारी रे किर्धारी रे भु तेरी स्तावरी सुरत पे मेवाली रे जमुना तक पर देनु चरावे मधुर मधुर स्वर्वेनु बजावे जमुना तक पर देनु चरावे मधुर मधुर स्वर्वेनु बजावे तेरे कांधे कामरी रे रे तेरे कांधे कामरी रे ओ मुझे देरी तर्शन किरिधारी तो तेरी सावरी सूरत बेरिस्वारी ओ मुझे देरी तर्शन किरिधारी तो तेरी सावरी सूरत बेरिस्वारी तो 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 कर दो कर दो कर दो कर दो मोर मुकुट पीतांबर सोहे देख रूप मुनि गन मन मोहे तेरे कुंडल की छ विन्यारी रे मुझे ले दर्शन कीरिधारी रे किरिधारी रे ओ तेरी सावरी सुलत पैमेवारी रे दंदावन मेरा सरचावे घोप घोपी का संग मिल जावे तेरे नूपूर की दून प्यारी रे ओ तेरे नूपूर की दून प्यारी रे मुझे दर्शन कीरिधारी रे तेरी सावरी सुलत पैमेवारी रे मुझे दर्शन कीरिधारी रे तेरी सावरी सुलत पैमेवारी रे स्थारी रे खत हे तुहरी रूप बनाया गमानन्द मेरे मन भाया खत हे तुहरी रूप बनाया गमानन्द मेरे मन भाया खत हे तहरी रूप बनाया गमानन्द मेरे मन भाया तेरे चरन कमल बलिहारी ओ तेरे चरन कमल बलिहारी मुझे दे दर्शन गिरिधारी तेरी सावरी सुरत पे मेवारी ओ तेरी सावरी सुरत पे मेवारी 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 तेरी सावरी तेरी सावरी सुरत पे में वारी रे ओ मुझे ते दर्शन गिरिधारी ने, गिरिधारी ने, तेरी सावरी सुरत पेमेवारी मुझे ते दर्शन गिरिधारी ने, गिरिधारी ने, तेरी सावरी सुरत पेमेवारी ने, आओ, मन्ने साउधान करें, जाओ, मन्ने साउधान करें, अखंड वुमंडलाचार्य जगद्गुरु महाप्रभुश्य वलभाचार जीना अलोकिक अप्राकृत्व सुरुपनु रदेमा ध्यान धरी आक्षिना कोमल्योगल चन्नार्विन माकोटा अनकोटी जन्वत प्रणाम करिया एवं साथे मंचस्त विराजमान परमादर्निय श्रद्धे पुझशी दादाजी एवं जिष्ट भातुरु चरण पुझशी हरेडाईजी महदय श्री आप दंदे महद आचारयोना चरणों मा धन्वत प्रणाम समुपस्त चरायशमान श्री व्रजाधीश्ची महदय श्री एवं श्री गोविंद कुझश हवे लिए एना मुख्य सुत्रधार मुख्य प्रवणध थग्ष्ची महा मनुर्थि एवाद् आत्मिय परमवेश्णव श्री रमेश भाई धळुक एमनो परिवार साथे सम उपस्थित आ भूमी पुजन्ना सु आउसर उपर असुन्दर्शिक पुर्ष्ण कधामर्त नुजे आयोजन सुनिश्चित धयुझे एना मुख्य मनुर्थी श्री निलेश भाई धळुक किरंड बेन इमनो परिवार एवं आससंगना आकथाना सह मनुर्थी एवा श्री भाविन भाई काना बार श्री जल्पा बेन इमनो परिवार आजे विशेश इमने आजे मेरेज अनिवर्सरी छे राइट तो इनना विवाद इवरस नी पन खुब कोगू आ आचार ये पेट थी वधाई आपमोंचु आने साथे आपनो दामपत्य जीवन सला अविरत भक्तिनी सुवास्ती धर्मनी महक्ती महक्तु रहे स्वस्त सामना साथे आपकथा उत्सवना शुभेच्चक मनुर्थी आत्मिय श्री अश्विन भाई रायानी एवं भूमी पुजन ना जे मुख्य मनुर्थी छे सुसतिश भाई गांगडिया धशा एवं श्री भागवत सेवा समीती ना मुख्य उत्साही बधा विश्णोंने साथे लईने चादवा वाड़ा एवा समीती ना भागवत समीती ना प्रमुख एवा आत्मिय श्री प्रविन भाई अने सम उपस्तित आप बधा भागवत कथा प्रेमी रसीक जनू भागवत कृपाथी आज सत्संग श्रवन करवानू आपणने बधाने सु अउसर प्राप्त भेव चे जारे भागवान कोई जीव पर कृपा करवानू विचारे तो इने सत्संग नू दान करें चे अने आपण उपा थाकोर्जी निकृपा थाई भागवत कृपा थाई कई रीते जनाये कई रीते इने परीचे प्राप्त धाए उसी धी वाद के जारे आपणने सत्संग मा रुची मड़े, रुची धाए, जारे आपणने सत्संग नी प्राप्ती धाए, येनों मतलब छे के ठाकुर जी आपणा उपर कृपा करी रहा छे अने सत्संग मा आवा मा प्रमाद आवा लागे, सत्संग ती कधादी आपने दूर भागिये, एना माटे जीव समय न काढ़ी शके, तो समझी ले जो के ठाकुर जी थी आपने ओपोसिट डाइरेक्शन विप्रित दिशा मा आपने जेरे आचे, परन्तु सत्संग मा दोड़ी आज अउसर आवे ओछे, आउसर ने हूँ चुकू नहीं, जारे आवी मनुभाव ना जाकर तो धही जाये प्रिये जनों, तो समझो ठाकुर जीनी क्रपा, अती हरी क्रपा जाही पर ओई पाउं धरे एही मारग सोही, जेनापा ठाकुर जीनी अती क्रपा थाये छे एज तो प्रिये जनों आ कथा, तनने पवित्र करवावाड़ी, मनने पवित्र करवावाड़ी, आपड़ा जीवनने पवित्र करवावाड़ी, एवी आ सी क्रिश्ण कथा, अने केवल शुद्ध पवित्र ज नहीं, अपेतो, रदैमा सुन्दर भक्तिना जे पुश्प छे एक ह कि अधिया कृष्ण कथा आओ खुब सावधानी साथ है आपने आद्वितिय दिवस्ति यात्रानों प्रार्यम्ब करिये कि सम्यव्यवसिता बुद्धि स्तवराजर्शिसत्तमा वासुदेव कथा यांते यज्जाता नेश्ठकी रति ही सम्यव्यवसिता बुद्धि स्तवराजर्शिसत्तमा वासुदेव कथा यांते यज्जाता नेश्ठकी रति ही ही राजन तमें जे आ भगवद कथा श्रवण करवानों जे निश्चे करें जे ए आदर्निय जे एम नहीं विचारता के परिक्षित जी पासे कोई चोईस नतू सात्मा दीव से मरवानों जे एटले कथा महावी ने बेसी गया पहला दीव से इमने चोईस मली गई तमें पूरोमा भगवद कथा श्रवण करी होई तो एनू अनुसंधान करो जारेशी शुगदेव जी महाराज परिक्षित जी ने कथा समड़ावा माटे जई रहा छे एज समय आकाश मारक्ति देवताओ अम्रुत कुंब लईने आवी गया छे अने अम्रुत कुंब कलश लईने आव्या ने देवताओ कहिँ के एक कथा अम्रुत हमने आपोने आज स्वर्गनू अम्रुत आने आपी दो के जेना थी इने अमरत्वदनी प्राप्ति थाई जशे जे सात्मा दीव से तक्षक्ष नुझे दन शे लाग शे एना थी आने मृत्यू नहीं थाए पहला जी दिव से परिक्षित जी पासे ऑप्षिन छे यू नहीं विचार वुझे के कथा निरात्नों समय छे सत्संगतों पछी उत्राड़नी अवस्ता आवी जाए त्यारे करवानू छे जाते जाते समझीने वेश्नों थुड़ा आपने आप आगे आउता जो जो अटले पाच्छड़ने पण जे वेश्नों आवे विराजी शके बाकी इवराशान की थी यहां जीवन अंजली को पानी समय गए पच्छे तैये तो आ जीवन ख्षण भंगूर आपने मल्यू छे प्रिये जनो अने अने उत्रा आवस्था करता पण ये युवा आवस्था छे वास्तविक मां सदग्रंथों नी आवस्षक्ता ए जीवने वधारे छे तारण के एनी सामे एक जीवन छे अने ए जीवन मां जारे आगण वत्तो ये यात्रा मां तो घणा उतार चड़ाओ सुख दुख घणी बदी चुनोतियो एना जीवन मां आवे छे हमना जे पाचर नो जो बे वरश नो विचार करी है केटली बदी कसोटी हो अने गणा एवा देश मां तो एवा एवी वात एवी न्यूस बन आपने सामभ़वा मां आवी कि एटलो तनाव मां मनुष्य आवी गयो जी कोरोना नी जी साइड इफेक्ट है कि लोको सुसाइड करी लिदा आत्म हत्या कारण के हविकरी के स्टार्ट करिये फरेती आखुजे प्लानिंग अती वर्षों नू ए प्लानिंग चौपट ठेगे लो आपड़ी सामय आ समय एवी वस्तू उपस्तित थाई परन्तु जारे धर्म सद ग्रंथों नू सेवन होई छे प्रिय जनों क्यारे आत्म बल आपड़ों मजबूत थाई छे अने एना द्वारा जीवनमा केवी पन चुनोती यो आवी जाए ए व्यक्ति क्यारे निराश नथी थतो हमेशा एनी अंदर एक सकारात्मक अभीगम एक जे पॉजिटिव जे छे रदे एनो इस सदा एनी अंदर भाव रहे छे अने साचो व्यक्ति नो विकास क्यारे जिठाय छे कि जारे मंति सकारात्मक होई बाकी जो मन्ती नकारात्मक नेगेटिव व्यक्ति होए तो एनों संपूर्ण विकास क्यारे नथी थी शक्त हो तो जीवन मां एक सकारात्मक चेतना एक उर्जा आ सद ग्रंथ आपणने आपे छे एटले खास करीने हुँ युवा वर्ग जे छे एट जीवो ने वैश्णोंने खास आग्रह करीश शिमत भगवत गीता भागवत रामायन चोरासी बसुवावन वैश्णोंनी वार्ता शिक्षा पत्र शिगोकुल नाजीना वचनामरत घणा बधा ग्रंथो आपणा पासे उपलब्द छे वधारे नहीं दिवसमा सवार्ति सान सुधिमा पंदर मिनिट अड़ीक लाग पन तमें कईक सदग्रंथो नू एक पेज पन हली एक पानू हुँ तो कईश परन्तु ए वांचन नू आग्रह राख जो यह तमारा माटे उपकारक छे शुपदेव जी कहे छे कर राजन तम्म निश्चय करें आपणों निश्चय आपणों डिटर्मिनेशन एज आपणा सक्सेस नू कारण ने रहस्य छे निश्चय हो जो यह द्रडता सुर्दास जी ने क्या कही द्रड़ईन चरण न केरों भरों से द्रडता जो यह निश्चय ना महलमा वसे छे मारो वालमों निश्चय तो भगवद कथा सस्संग माटे निश्चय जरूरी छे अवात आवे छे आप बधाने आग्रह रख करीश आज यह हवे छव दिवस आज कीजी आपणी पासे छे साथ दिवस छे एक निश्चय वश्चय कर जो के शरुवात थी लेने अंत सुधी पूरी भगवद कथा सस्संग मारे सांभड़ वो छे आपलू तो निश्चय आपणे करी शक्ये ना आगड़नू तो प्रभू इच् सत संकल्प जोई है निश्चय जोई है और निश्चय होए तो पछी ये तारे बदू सहज थी जाए चे आज आज आपलो मोटो आपलो आ सवराष्ट क्षेत्र भक्तिनी भूमी छे इमाय आपलो आ गोंडल आटला हजारो नी संख्या माहिया वेश्णो निवास करे छे पु इध्यमा रही ने आसपास ना क्षेत्र मां किटला जीवोंने है घणा आज नी जे बदा वेश्णो उमडे छे अप्रवीन वयाईने ना उमडना बद्दा किटला लोको जमें नाना आता त्यारे आप थी ब्रह्म सम्मन लिधू दिक्षा ग्रहन करी अने आजे जुओ आए कि आप शी जे आटला वर्षो विराजी ने जे पुष्टी सुरुष्टी नहीं सिंचन करी सर्वाष्ट नी भूमी ने पावन करी अने हवे जारे आप शी नी सर्वाद भ्यक्षतामा आटलू सुंदर्शी गोविंद कुझ हाविलीनू निर्मान थतु होए तो बस आपड आपने आवश्यक्ता छे केवल निश्चय नहीं अने जो निश्चय हसे तो आप भूमी पूजन पची वरस नी अंदर पाटो सो प्रहो यां पधारी जेशे बाकी कोई कमी न थी केवल निश्चय नी कमी छे निश्चय तन थी आपड़े गईकाले वादकरियती तत्सिद्धे तनु वित्तजा सेवा ना बे अंग छे एक तन थी अने धन थी अने बंदेनी आवश्यक्ता छे तनु जा सेवा आने वित्तजा सेवा तो आ आज ये सब्त दियू सिये जे कारे क्रम आ प्रियजनों आप बधा माटे आउसर छे कि आप पोता नी भावनाने प्रकट करो आ सुन्दर एक मजानी 84 252 वेश्चन उनी योजना बाकी ए तो परम भगवदिये थाया आपने शू एमनी रज उपर न आवी आपने तो च राफउच छे abled. १ ये रिते वय्षनों सुलिष्ण न हजार हों लाखो छे परन्तु आ 84 252 वेस्चन उनी योजना बनावी एंवां जे जोडाये तो ए सेवारती मुख्य सेवारती केवाई ए मुख्य व्यशनों और ये भावना थी आ 84 252 वेश्चन उननी योज न भाक कि यह सेवा मा आप पण मुख्य बनों बाकि यह 84 बसो बावाज वेश्णा उन्हीं तुलना आपने करीज न शक्किये यह हमारी भावना पड़ न थी आपने तो दासानों दासो भावितास ने घुलिया है पर अ योजनानों मुख्य उद्देश कि यह यह लाको सेव कव मा अचपण सेवामा तत पर हता एविरते आ योजना मा अपने एक जोडा से कि यह मुख्य प्रधान हसे जेने भगवाने इमने सिलेक्ट करेया हसे ठाकुर जी इमने पसंद करया से कि तू आमा आगडवद तो प्रिय जनो आए कि सुन्दर मजादू आउसर छे आप निश्चे करो अने आप उपस्तित आटलो समुदाय आप अपने साथे अन्य भीजा विश्ण होने परी करो ने जारे जोडशो निश्चे थी जाए पछी आप बहु रस्तो पन जड़तो नथी अडग निश्चे ना महल निश्चे करो प्रिय जनो आचारे पिट आपने आवाहन करे छे आ सुन्दर समय निश्चे करवानों छे आटली सुन्दर विवस्थाओ मंदेर पुस्तकाल है बालकोनी पाठ शाला आधी अनेक गत्विधी खाली हमारो उद्देश ये नथी के मंदिर बनावी ने खाली तमें दर्शन थरता थे जाओ तमें लोको एज्यूकेटेड बनों तमारा परिवार सांप्रदाईक ज्यान एने प्राप्त थाए एज्यूकेशन एने मड़े ए हमारी भावना छे बाकी खाली दर्शन माटे जवू करू ए परिवा तो घणा स्थान तमने मड़ी जशे परनतु हमारी जरदेनी भावना छे के संप्रदाईना आपणे एज्यूकेशन आपणने मड़े दर्शन तो करवा जहिए परनतु कई रिते दर्शन करवा सू दर्शन करवू दर्शनननों मतलब शू छे एनी पाछर ने भाव अना शू छे शू ठाकुर्जी ये चर्णारवेन थी लेहने मस्तकु पर धरावियू छे आज शिंगार ना पाछर आनों सू भाव छे ज्यार तुदी ये भाव आपणने ख्याल नो ये तो ये दर्शन दर्शन जिन थी हमारी ये भाव नाचे के एक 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 आउस थान बने के जिनाथी आपणा वैश्नों परिवार एजुकेटेड थाये वरसमा कईत नकईक आवा नाना मोटा आयोजनों थता रहे संस्कार मड़े आपणा बाढकों ने ये जरूरी छे जन्मना आज आये ते शुद्र संस्कार आद्विजू उच्यते तमारी आगा मी पिढ़ी ना संस्कार तमारा निश्चे उपर निर्भर छे ये ज मनो भाव राकूं छूटे आपनो द्रड संकल्पु आगोविन दुकुंज हवेली ने इना कार्य ने गती प्रदान कर्शे अने यथा शिक्र प्रभुनी मंगल पद्रामनी निया था प्रिक्षित जीने कहे छे के राजन तमे धन्य छो के तमे कथा सांबड़ो आमाटे आ निश्चे कर्यों छे श्रोता वक्तानों अभिवादन करे ये सहज छे के वक्ता संबड़ावी रया छे आपने सांबड़ी रया छे तो श्रोता वक्ता माटे आभार प्रगट करता हु परन्तु वक्ता ज्यारे शुरुता माटे आभार प्रकट करे इनों मतलब पें विशेश वाते चे अहियां शुकदेव जी महराज परिक्षित जिनों अभिवादन करी रहा चे के धन्यचो राजन वासुदेव कतायां थे यत जाता नेश्ठकी रती बे प्रकार्नी रती जे एक शास्त्रोक्त अने विजी छे नेश्ठकी एक शास्त्रोक्त रती रती अने एक नेश्ठकी रती अवे बंदेनों भेद शू छे शास्त्रोक्त रती कोने कहवा शे के ज्यारे कोई आपणने के चीन धे अने पछी आपणे कारे करवा माटे प्रवृत थाईये प्रिती उ प्रभुनु मंदिर थाई गयू अनि जारे मंदिर मा आपने बेठावी एटला माटेज तो कि भी जूता चपल बाहर रखो कान क्या मंदिर छे आप श्रिमत भागवत द्वाद शांगो वही पुरुश हो श्रिमत भागवत ना बार सकंध श्रिनाजी ना बार अंग छे मा कोई भेद जिन थे अनि जारे प्रभुनी मंगल पद्राम ने धे जाए आम मंदिर थे गयू त मंदिर मां पची कईक मर्यादा होय आपनी मंदिर मां कई रिते आवो कई रिते बेशत्यों शू करवो ने शू न करवो वाणी उपर संयम रखो जूता चपल पेडिन अंदर नहीं आवो जेटली वार मंदिर मां चीए कथा मां बेठा चीए मोडा मां जे व्यसन होय इनों त्याग करी देवो अधायरों न तू अपने आप आवी गई बात हां बाकि में धायरों न तू पर तो ये वात आविक जस है कम दिकमे त्रौन कल लाग बे कल लाग के चार कल लाग जे आपने इछे इटली वार तो आपने थोड़ों वेरांगे तो राखिये ने तो मोड़ाम बरिन डेटन कथा नो पूरी धाय न पची त्याग करे बे कल लाग सुदी मोड़ाम उन मोड़ाम अरे आओ वोए के उनहां आप बदाने आद्रह करे शां वैश्नवों याद राखो ज्यान तया नो खाऊ, ज्येते नो खाऊ और जयम तयम नो खाऊ प hus लेता वहीग ओले में आप ऊफर करे लह तु जाओ लाओ लाओ अपो आम्रुत Lew प्रशाद कर्वानुन वित्रण करे यान वीत्रण करे करे प्रशाद उनू वित्रण डाय आई तो जहर कियवाए । ये तमने खावडाव ये नहीं तुमारो दूश्मन कियवाए इसे ९ source किसा कि नहीं तक्रपभणा टटस्थ तक्रफ त्रच थाति लिए Els विछें तमने अद्ध मगाई है कि तमने आपे खें किसे गर्फ़पं half ग्रत्राया उल्म जे ते नहीं खाऊ ने जेम ते में नहीं खाऊ तो कथा मां मंदिर मां जारे आपने आविये तो एकलिस्ट कम थी कम विशनों को बाहर छोड के बाहर छोड़िये गणाने वुँ न थी विचार छोड़िवी पंचे पर न तु बंधा ही गया थे मुँ तमारी वेदना समझू उछे कम थी कम आजे साध्योस नो जे समय चे आप अड़ी तरण कल लाग जे आपनी पासे छे थोड़ुक आटलू वेराग्य रेश लेशो ने निश्चे करी लेशो ने चोकस छूटी जसे प्रयास तो करो चाह वहां राह चाह होनी चाहिए तो मर्यादा आवश्यक छे कथा प्रारम थाए मंगला चरण थाए एनी पेला आवी ने आपड़ु आसंद ग्रहन करी लेऊ आपने एक मर्यादा छे ना मंगला आचरण धनिवार जे बकताना श्रोताना जे मन जे बाहर भटकता होए आपना बदा मन सवार्ती सांसुदी काम काजमा मन भटकेला होए तो आ कथा मा आपनी रूची वदे मन स्थिर थाए एना माटे शू आवश्यक छे तो के मंगला चरण आवड़ तो ये तो साथे बोलिये नो आवड़ तो ये तो आँख बंद करी ने श्रवण करी परन्तु एकागरता थी जारे तम ये मंगला चरण नो आश्रे लो जो आने पछी कथा नू श्रवण तो तमारू मन कथा मा स्थिर थशे आए एक लीजी मर्यादा के पहला आव तो ये थवानू न थी कोई फरक नहीं पड़े तो थोड़ीक मर्यादाओ अवश्य आपणे बधाये राख्यवी जुई तो ये वान मुख्य आश्य प्रियजनो श्रुग्देव जी महराज राजानी जे ध्रड़ता चे निश्चे चे निश्चे ने अभिवादन करे चे प्रित्वी ओपर असूरो ना अत्या चार थी पृथ्वी दुख्यी थाये असूरो थी? असूर नो मतलब शूर एटले एवुद नी के जिना सिंग होए ना मुटा मुटा दांत होए एवुद नी असूर शब्दनो अर्थ छे जेके असूमा रहे इनू नाम असूर असूमा रहे इनू मतलब शूत के असू यानी प्राण असू एटले हुं kij Singing précéd psych शरीर चू आंने शरीर नी आवशक्ताओ अनिये पूरी करवा माटे जीवन जीवी रहो छे केवल एक शरीर मानी ने एना कोड़ पूरा करवा जिने शे आचारजी ना शब्दमा कहू तो प्रवाही जीवो। इवा प्रवाही आसुरो जीवो थी जारे पृत्वी दुखी थाई त्यारे पृत्वी गउनों सरूप धारण करीने ब्रह्मा जीनी शरण मात। ब्रह्मा जी गउने साथे लईने बदा देवताओने साथे लईने प्रवुना भगवान प्रमधाम मा त्यां गया। ब्रह्मा जी ये कर्यों के अवे वसुदेर जी ना गर्मा स्वें पुरुशोत्तम भगवान प्रकट थशे आप बधा देवताओ पन एमना अन्शो साथे यदुकुल मा आप बधा पन जन्मलो अने प्रभुनी लिलामा सहियो गाप जो श्री महाप्रभुजी सुबोधनी जी क्रिश्ना वतरणम मतम भूमिर मारता तथा चांगे भगता वै त्रीविधा मता सुबोधनी जन्दी कारीका मा आप श्याग्या करें छे के त्रण प्रकार ना जे भगत छे एक तो भूमी बीजू छे माता अने त्रीजा अन्य भगतो आ त्रण ना दुखनी निव्रुत्ती करवा माटे प्रभु आप अवतार ग्रहन करें छे परिक्षित जी शुकदेव जी कहे छे के राजन एक वार्णी वाच्छे मत्रामा सूर ना पुत्र वसुदेव जी इन्न विवाह संपन्न थयो अने इन्नी नव विवाहित पत्नी देव की साथे ए पुताना घर जवा माटे रतपर सवार थया ए समय उग्रसेन एन्नो पुत्र कंस देव की इन्ने विवाहित आपवा माटे एन्ने प्रसंद करवा माटे ए रतपर पोते बेसी गयो ने जे रतपनी जे रास जे रसी ओईन्ने एन्ने पुताना हाथ मा लेली दी सार्थी रूपे अने जियां सार्थी पनू स्रिकार कर्यो ए जिसमय आकाश्वाणी थाई अरे मुर्ख जेन्नो तू सार्थी बनेओ छे जेन्ने तू विदाई आपी रहेओ छे एन्नो ज अष्टम गर्भ तारा काल छे और मृत्युनू कारण छे कंसक अगरायो ने मृत्युने मारवानो प्रयास करें मृत्युको हम मार नहीं सकते मृत्यु तो सनातन सकते छे जातस्य ही द्रूवो मृत्यु जन्मनी साथे व्यक्तिनी मृत्यु तरफ में यात्रानो प्रारंब थाई छे ये खबर नती क्यारे अन्तिम समय आवी जाए न जन्तु जन्मनी साथे आ एक एक स्मास साथे आपणू आयू नश्ट ततु जाए छे आयूर नश्यति पश्यताम प्रतिदिनम यति ख्षय योवनम मनुष्य पोतानी आयूने व्यर्थ तता जोई रहो छे भागवतकार कहे जे के आज जीवन के उजे के फूटेला घडामा भरेलू पाणी घडामा छित रहो एमा जल भरो तो तरत निकडवा लागी जाए एमा जन्मनी साथे आपणी मृत्यू तरफनी यात्रा प्रारंब थी जाए छे मृत्यू ने आपने टाड़ी नों शकीये आप मृत्यू पर विजय प्राप्त करी शकाये कि जारे ये नों भय थी व्यक्ति निव्रुत भाई जाए जिम द्रू जी माराज मृत्यू देव हाथ जोड़ी ने आवे आने कि दू कि अवे आप भग द्रू लोग अपर पग मुकी ने पुताना धाम मा गया दिजय प्राप्त करी लेती वार्ताजी उमा जू अवेश्णों काल आवे हो तो के आजे ने पच्छी आओ जही मारे आ उस्सव आवे जही आ सेवानी तयारी जही आ महुत्सों केटली वार काल ने पाछो मोकली दिदो अब भगवत कृपा बलनू सामर्ते छे तेने काल कर्म नव बादेरे जने शिविठल नात विचारे जेनी उपर गुरुदी कृपा धी जाए एक काल उपर पण विजय प्राप्त करी ले छे कि यत्रपात महं बंदे परमानंद माधावं मृत्यु ये निश्चित छे कंस इसु के रोकाल ने इने मृत्युने मारवान उप्रयास परे जो परिक्षित जी ने पेला थी खबर पड़ी गई सात्मादी उसे मृत्यु छे अने कंस ने पेला थी खबर पड़ी गई परिक्षिते पोतानी मृत्युने सुधार्वानोँ प्रयास करे और आने पोतानी मृत्युनुमारवानो प्रयास करे énerस अने ये मृत्युनों सुधारवानों प्रयास करेयो भगवद कथानों आश्रे लिधो एटला माटे आजे युगो युगो थी आपड़े एनी गाथा गाईये छी कंस नेक्रो धावयो अने सुधा देवकीजी नी शिक्चोटी पकड़ी लिए या शे आचायर जी सबोधनी मां खुब सुंदर गुढ़ार्त भाव प्रकट करे छे के ए समय आकाश्वाणी शुकाम थेई तो आप शी समझावे छे के देवकीजी ना अंदर सात प्रकार्ना उ अलबज जी सुबोधनी नू श्रवन करे छे एज आ रहस्यों ने जानी शके छे सर्वोत कर्षेतु यत दुख्धम तद दुख्धम स्वल्पके स्मृतम देशतह कालतस्चेईव अवस्थातस्वतों नतह द्रव्यतो मानतस्चेती सप्तैवे सुखदा स्मृताह तथा होती ही। शे आचार जी कारिकामा आग्या करी रहा छे कि देवकी जी न ऑंदर जे पहलो उतकरशसाव्यों ए छे कि उत्तम देशमां एट निवास करता था एना लिधे। उत्तम देवसमां निवास करवाना कारणे एन अंदर अभिमाना अव्यों। कि बीजू आप कारण बतावे जे कि मथ्रा ए समय नी राजधानी हती एटले काल थी उतकर्ष थहो, तिरी जो उतकर्ष बतावे जे कि विवाहा ए समय थो हतो, एटले विवाहा थवाना लिधे एना अंदर एक उतकर्ष हतु? कंस सार्थी बनयों, इटले उतकर्श आवियो अभिमान आवियों एसमय इहनरे बहु द्रव्य आपवाम आवियों, द्रव्य थी उतकर्ष अभिमान आवियों इमनों बहु मान संमान धयों इतले देव की नाँदर उतकर्ष जाग्रत धयो अने साथ मुखे अपने आप सवयम यू आवस्था मा यू आवस्था ना लिधे उतकर्ष इमना अंदर आगे तो आ साथ उतकर्ष ना लिधे ए समय आकाश्वाणी धई देव की ना केश पकड़ी ने मारवानों प्रयास करयो तो त्या वसुदेव जी इमने साथ उना समझावा थी कंस समझी गएओ इसला माटे जिशी शुकदेव जी वसुदेव माहा भाग शब्द नू प्रयोग करयो कि वसुदेव जी के वाद छे ते के महाभाग कारण के जारे सामे वाड़ा ने क्रोध आउतो होए तो ए क्रोध जारे आउतो होए तो सामे इने शांत करवा माटे ऐएवी बाणि नो प्रेयोग कर वजोई है गेस यह लात्म शोत मांत झेड़े घेर के वसुद शयावये सबस्राथ करी जाए पुलोंक करना समदों सजीयद्षों जाओ शुदू जाल सकत कर एक इत्याओ आपने क्रोध करिये लेकिन अहिया वसुदेव जी कोई साधारण वेक्ती ना थी आपने शु लागे के वसुदेव डरी गया अरे जारे एनो जन्म थेयो न देवताओ दुन्दू भी वगाडी छे बहु शक्ति शाली छे वस्त शस्त्र आदी गणी विद्ध्या इमने खबर छे परन्तु बुद्धिमान ए छे के जारे सामे वाडाने क्रोध आउतो होय त्यारे एवी भाषा नो प्रेयोग करवो जो ये के जिनाती इनो क्रोध शान्त की जाए ये बुद्धिमानी जीवों क ये लक्षन है आयना लक्षन छे को रोध ना सामे क्रोध नो कराके एवी वाड़ी नो प्रेयोग करें वसुद्ध जी ना वचन सामड़ी न न एक रोध शान्त ध्यो वसु देव जी कहें छे चे के एशा तवान तवानु जा Πृपना पुत्रिक्यूपमा हन्तुमhini ना रह कंस माँ ते दीनवत्सल्ट शब्द नो प्रयोगं कर। स्रीमाप्रभुजी स्ब्द श्ब्द नि एक विलक्षन व्याक्षा परे सा। कंस कसति कसी हिंसाय। कंसी धाती इकंस शब्द बनेुय। इनातीच कसाई शब्द बनेुग। अने दीनानाम वत्सान अपी लाती चोर यती इती दीन वत्सल लह जे दीनोंने एटले के गरीबोंने गायोंने अने वाच्छडाने पन्नों छोड़े इती दीन वत्सल आ आपनी अनुज आपने थी नानी बहें छे विवाहानों समय छे मोटो भाई ये पिता तुल्य छे आवा समय आने मारूए योग्य न थी आपने आना थी क्या भहे छे इना पुत्रों थी छे न आकाश्वानी प्रमाणे तो हुँ आपने वचना पूछू के आना पुत्र संत प्रति वर्ष देवकी जीन अगरवती एक पुत्र नो जन्मत्यों पहला पुत्र नो नाम छे किर्तिमान वसुदेव जी वचन आपयो तो एटले किर्तिमान ने लईने कंस पासे गया कंस ए बाड़क ने जोईने कहवा लागयो प्रति आतु कुमारोयम न यस्मा दस्ति में भ कुमार कोने केवाय के जे पांच वर्ष न होए एने कुमार केवाय पांच वर्ष न नीच अंदर एज़ छे एने कुमार न केवाय यह ना थी खबर पड़े छे के जन्मनी साथे कंसे न थी माहिरों पांच वर्ष निकड़ी गया अने हवे ए बाड़क ने लईने जारे वसुदेव जी आवया तो के न यस्मा दस्ति में भयम मने तो आठमा ती छे आठको तमारू प्रथम बाड़क छे इने पाच्छो मुकलावी जी तो भगवदिच्छा शक्ति थी जे प्रेणा थी जे नारज जी कंस पास से आवया कहवा लागे गया महराज आपना आसपास आज जे बधा रहवा वाड़ा छे जे नंद गोप जे छे जे स्त्रियो छे वसुदेव देव की आदी आ यदुवन्षियो मा जेटनी पन स्त्रियो छे आ बध्धा देवताओ छे जे आपनी सेवा करी रया छे एपन देवताओ छे आप कोई ना उपर पन भरोसो न करी शको आवचन सामडीने कंसे देव की अने वसुदेव जीने कारागरमा बंद करी दीधा बेडियो थी बांधी दीधा अने पची एक पची एक छ पुत्रों ने इमार्तों गयों आच्छ बालक भगवान ना छ गुण छे अने एज शटगुण आगरजीने सत्तमगर्व एटले के संकर्षण मा एछ गुणों प्रवेश करी लीथो छे शिमाहाप्रवुद्य सुबोधनी मा आग्या करे छे अया कोईने एक प्रश्ण थाए जो जिग्यासु होए एने एक प्रश्ण थाई शके कि आजे भगवान ना जे च्छ गुण छे तो ए तो भगवद सुरूप आछे तो कंस एने कई रीते मारी शके जिग्यासु होई ज ससन करतो हो एने एवी बदी जिग्यासा प्रश्ण उपस्ति थाए जे भगवान ना गुण स्वरूप छे एनू कंस कई रीते घात करी शके एने कंस कई रीते स्पर्श करी शके तो शिमाहाप्रभुजी एनू समाधान श्री सुबोधनी जीमा करे छे कि जारे ब्रह्माजी इस रुष्टिनू वर्धन कर्यू एक आलमा ब्रह्माजी सरस्वती पर आसक्त थया एने जोईने जे मरीची ना जे पुत्र छे इमने हास्से कर्यू ब्रह्माजी उपर ब्रह्माजी नू हास्से कर्यू मजाक करी ब्रह्माजी ने करोध हावयो प्रह्माजी एमने अविशाप आपयो और ये जे पूत्र बनी ने यहां जन्म्या दुर कंसे जिने मारे हो छे ए मरीची ना पूत्र छे अने जे भगवान ना जे शटगुण जे स्वरूप छे ए तो भगवान मा जे लीन थही गया छे आ जे छ बाड़कों नी जे मृत्यु थाई ए बीजु कोई नहीं जे ब्रह्माजी द्वारा मरीची ना पुत्रों ने श्राप लागयो वडिलोनी मोटा होनी क्यारे हासी न करवी आ कथा एक एपण आपणने संकेत आपणने आपणने आपे छे छ पुत्रों ने मारीचा कंसे अने पछी पोता ना पिता उग्रसे ने पन केद करीली धा अने प्रलंब बकचानूर त्रुणावर्त महाशनई मुष्टिकारिष्ट द्विविध पूत ना केश धे मित्र छे प्रलंबासूर बकासूर त्रुणावर्त पूतना केसी अवे ए बधा असुरों ने साथे लईने धीमे धीमे जब नारत जीये कहिँ चुके आ जे स्त्री पुरुशादी जीये छे बधा देवताओ स्वरूप छे अवे ए बधाने मारवा लागी गए वास्तविक मा जवा जईये तो कंस ना अंदर यदुवन्षियों नू अंश छेजने एवी एक कथा आवे छे के एक वार उग्रसेन नी पत्नी छत उपर विहार करी रही आती अने ए समयकालमा एक गांधर्व उग्रसेन नू रूप धा कंस पोते महाबली हतो ने पच्छी आवधी जरासन आदी नी इने सहायता पन प्राप्त हती अने बकासुर चानोक मुष्टिक अरिष्टासुर केसी धेनू आ बदा इना सहायक हता अने बदानी सहायता लई ने आ यदुवन्षियों ने नश्ट करवा लागे ओ जारे देवी ब्रजम भद्रे गोप गोवी रलंक्रतम रोहिणी वसुदेवस्य भार्यास्ते नंद गोखुले आपे योग मायाने आज्यापी कि हे देवी हे कल्याणी तमे ब्रजमा जाओ अने ब्रजमा जईने मारू अन्ष जेने शेष कहे छे एने देवकी जीन गर्वती काड आई ने रोहिणी जीना गर्वमा स्थापित करो अहिए जे आ सात्मों जे संकर्षन जे स्वरूप जे एने अहिंती लेहिए ने तमें सीधा ब्रजमा जाओ अने रोहिणी जीना गर्वमा आप इने स्थापित करो मारू आकार्य करो वू तमने वर्दान आपो छो के आगर जहीने तमें मनुष्यनी बधी अभिलाशाओ पूरी करशो बधा तमने पूतानी अभिलाशा पूर्ण करवा मानीने धूप दीप आवी नेविद्यती तमारी पूजा करशे अने अलग-अलग नामों थी तमने ओडख्षे दुरगेती भद्रकालेती विजया वैश्णवी थी चा कुमदी चंडिका कृष्णा माधवी कन्यकीती चा भगवान कहे चे के दुर्गा, भद्रकाली, चंडिका, क्रिष्णा, वेश्णवी अलग-अलग देवी स्वरूप्ती तमने बदा जान शे अने तमे बदानी मनो कामना पुरी करशो ये भावती बदा तमारी पूजा करशो आज़िटली पन देवी शक्तिव आपनने देखायए चे एना अंदर रहेलू जो सामर्त्य चे एठ ठाकूर जी इए और प्रदान करिए और जेटलू प्रभू एनू सामर्त्य आपिए एटलू जे प्रदान करिशक्त अना ती वदारे तो एना माए शक्ति नथी भगवद आग्या मानी ने देव की जीना गर्बनू कर्शन करी ने रुहिणी जीना गर्बमा स्थापित कर्यू अन्य हवे शिशुपदेव जी बंडन करे छे के भगवान जे भक्तों ने अभे करवा वाड़ा छे ये वसुदेव जीना मन मां पोता नी समस्त कलाओ साथे प्रगट थेई गया अवे आज अहिया जे कथा चे ने बहुत ध्यानती समझ जो श्री महाप्रभु जी सुबोर दिनी मां अहिया समझावे छे जे शिशुपदेव जी बंडन करे भगवान पे विश्वात्मा भक्ता नाम भयां करह आविवेशांश भागेन मन आनक दुन दुभे भगवान पोता नी समस्त कलाओ साथे वसुदेव जीना मन मां आपे प्रवेश करे ओछे शी आचारजी समझावे छे के भगवान नो प्रागट ये बे प्रकार्ती थाए छे एक तो भीतर अने विजुब बहार सउती पहला भगवान भक्तों ना रदय मां एटले के मनमां प्रगट थाए छे मनमां प्रवेश करे छे भगवान इमना मनमा प्रवेश करे औने ये भक्तना रदेमा धीरे धीरे जे पोटाना जे शट धर्म छे एश्वर ये व्वीर आदी ये शट धर्म ए भक्तों नी अंदर स्थापित रहे छे थुड़ू कि ये लाइट अहीं थी कर दो नो फ्लेश आ दिए सुति पेला भगवाननू प्रागट्य भीतर रदेमा धाये छे अने भगवान पुता ना अंदर रहे लाजे शट धर्म छे ए भक्तनी अंदर पध्रावे अने 27 मा धर्मी स्वरूप आपनू प्रागट्य भक्तना रदेमा धाये ग्छान राक जो रदय अन्य जीव ए बन्ने अलग-अलग तक्त्व छे अन्य ज्यारे भगवद्रस ए जीवना रदयमा प्रगट थाए त्यारे जिने शुनभव थाए छे नमामिर ये शेशे त्यारे ए लिलानो जीव अनुभव करें tam ध्यान आप जो भगवान नू प्रागट्य कोई गर्व संबंधती नथी धयुँँँ अपितु वसुदेव जी ने मनमा प्रद्यूम न अंशिद्वारा धयुँँँँँँँँँँँ वसुदेव जी ये वेधी दिक्षा ना माध्यमती देव की जी ना अंदर गर्व ना बदा प्रकार छे एक दिक्षा आँखो द्वारा अपवामा आवे छे गुरु जे पोताना अंदर रहेलू जे तेज छे ए तेज पोतानी चक्षु द्वारा जीवना अंदर स्थापित करे छे आपने पुष्टिप प्रम्परामा जे ब्रह्म संबंधनी जे दिक्षा लेवा मां आवे छे एक दिख्षा सू छे के दिख्षा ना माध्यम थी जे गुरु पोता ना अंदर जे एक तेज धारण करे छे एक तेज मंत्र ना माध्यम थी क्यारे नेत्र ना माध्यम थी क्यारे स्पर्ष ना माध्यम थी आशिरवाद जम गई काले पित्रु चरणे खुब सुन्दर आपशे आशिरवाद शब्दनी व्याख्या करी बाकि आशिरवाद आशिरवाद आपने करता हो ये परंतो आशिरवाद छेशु आशिरवाद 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 સ્પંતાનુ અલોકિ સામર્તે મંતે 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 વીપ્રયોગ આતમકા સરુકત अने संयोग माटे ठाकोर्जी नी सरूप सेवा पदरावियापी अने जारे रदय मा रहेलू जे विप्रयोग आत्मक जे सरूप छे ब्रह्म सम्मन थही गयू हवे तमारी अंदर चा होए इच्छा होए गुरुक नी सन्मुकता होए नितो वर्षो दहिग्या ब्रह्म सम्मन लिधा परन्तु गुरुनी सन्मुकता जे नथी सानिद्यता जे नथी सेवा जे नथी तो पछी ए नो कोई मतलब रेतो नथी परन्तु गुरुनी सन्मुकता होए गुरुनी सेवा होए सानित द्यता होए त्यारे जे दिख्षाना माध्यमती जे तमारा अंदर जे स्वरूप स्थापित कर्योतू ए स्वरूप धीरे धीरे पुष्ट थवा लागे छे अने ए जे स्वरूप धुष्ट थएलू सन्मुख साक्षात रूपे प्रगट थईने तमने ए लिलानों अनुभव करावे छे डायरेक्ट कोई साक्षात न थई शक्या आखिया प्रोसेस प्रक्रिया छे ठाकुर्जी न जे लिलानों अनुभव करवा नी आ एक सहज एक प्र थाकुर्जी ना दर्शन थाई जाए ला दुरू सामय भगवान उबा देगे न दुरू बोली नों शही का एनी एवी हालत थेगे आपने कोई ने पूछो भगवान ना दर्शन करवा छे तो कोई ना थोड़े पाड़े अरे थता होए तो केम नहीं जोकस करिए जोकस यह आपड़ा सामय प्रगड़ता है पर यह सवरूप ने जहीलवानों सामर्थे तो आपने अंदर होऊ जोई है भगवाने पर अर्जुने दिव्य ददामी ते चक्षु त्यारे यह प्रगवानना सवरूप नी जांखी करी शक्यों भगवाने दुरू ने पर पोतानों पर्ष करावे ओ शंखनों त्यारे यह इने वानी स्पूरित थाई बाकि भगवत दर्शन को यह साधारन वाती चाहे साधारन कोई ने पूछो कहां करिये केम नहीं चोकस यह बड़ी सहज बात नहीं प्रिये चाहे एक राजा आतो यह ने बहु भगवान मां प्रिती भक्त बहु निती थी जे राज जे मल्यों छे यह नू निती थी यहनू शाषन करतो यहनू इनी निष्ठा धर्म निष्ठा जो इने भगवान प्रसंद थिया वर्दान मांगवानू की दूए बहु आप जे जांखी करावी मारी इच्छा चे के मारा जय आ बदा राज जयन जे बदा प्रजाने पन आप जांखी कराओ तो मारो राजधर्मन इवे मने आनन्द थाए के जे आलोकिक आपनू स्वरूपु छे भगवान के तारा सुधी रेवा दे तू अधिकारी चे तो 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 थाई शेकन है भगवान के बदा अधिकारी नथी नो परी शेके मारी जाकी तो प्रभु मारी विल्की छे ठीक छे तारी एवी इच्छा चे तो तारे वुं वर्दान आपपा माटे आवे अच्छु तो ठीक है चलो एमकर गामनी बाड जेक टीलो छे एक नानी पहाडी छे आवती काले सांजे बद्धाने त्यां लीन आवी जाज़ू बद्धाने उमारी जाकी करावी शेक ताम मां धंडे रोपीटी दिदो काले सांजे चो वागे भगवान ना दर्शन करवाना चे चाल जो बदा बदा मोटी शोवाया आत्र निकडी रस्तामा जताता वन आवियू जंगल मां जो है कि घणा बदा चान्दीन सिख्वाव पडेला चे लिए टला बदा चांदीन सिख्वाने उला बदा प्रजाजन घणा तो बहु धरीद्र चांदीना सिख्वान लागी गया राजा की ऑले अल् थोड़ोग समय छे पची आ सिक्का हुमा रही जासो तो दर्शन नहीं थाए अरे मारा तम्हें तो घणा सिक्का जो है अमने क्या जो अमड़े आवी आवी तम्हें आगड़ वह तो थोड़ा त्या ओला के के ना आपने सिक्का माटे ना थी रुकाओ आपने तो भगवान ना दर्शन करिये थोड़ा क्या रही गया थोड़ा आगड़ चाल्या सोना ना सिक्काओ दिखाया उलावे जो रुकाई गया यह पाचा पाचा अरे सोने की गिन्नी है सोना नो भाव तो जूओ आजे केटलो रोज सवारे मुबाइल माजे पचास हुजा रहो इत्कावन में ब पहना बदा गोंडल मा तो सोनी सोनी तो बहुत सारा होई खाबर नी एम केम केवाई जे किला सनी न पची सानी यह पाई। चेले कहवत आगि सोनी तो कितला सारा होई है कहवत केम लिखडी खाबर नी सोनाना सिक्का होला आको खुली छोली रे गई बदा लेवा माते राजा के चलो आगे चलो आना माते नहीं रोकाओ परे महाराज आ सोनाना सिक्का छे आपए चांदी धोड़ा चछे तो whege बीजा घणा लोको नाना आपड़े नथी रोकाओ आपड़े तो भगवान मड़े छे तो आ लेवाए चलो आगे पाच अरधातियां रही गया थूड़ा हजी आगड़ गया अनौए तो हीरा जावे राज रत्न आज सुधी तो आ राजा ना गड़ा मा जोया आज हमारा हाथ लेवानों मोको मेड़ो ना बद्धा दूट राजा के चलो आगे चलो अरे महाराज आप आचि उमने नौ मड़े आप आचि ती रहुषे अने जे बचेला आता इत्यां रही गया ने एक लो राजा गयो भगवानूबा के क्या बदा प्रभू कोही नों आई वो बद्धा लही में निकड़ो तो घरे थी पड़नतु कोई त्यां आटवाई गया तो कोई त्यां त्यां मैं प्रभू क्ये में पहला अच गिधू मारा दर्शन करवा बदधानू काम नथी बदधानू सामर्थ नथी तो माही पड़्या ते महासुख माने देख नारा दाजे जोने तीरे उभा जुए तमाशो ते नवकोडी पामे जो नुए जे साधारन लौकिक अर्थ माटे पाचर भागतो होए तो भगवान तो अलोकिक अर्थ छे वैश्णवनु अर्थ अर्थो हरी वही ठाकुर जी एज वैश्णवनु अर्थ छे लगवज सामर्थ आखिया प्रोसेस एटले आज ब्रह्म संवन्द लेऊ एप्रम आवश्चक छे के गुरु पोतानामा रहेलू जे अलोकिक तेज सामर्थ ये भक्तना अंदर मंत्र ना माध्यमति स्थापित करे छे और जारे एए सेवक गुरुनी सन्मुक्ता बनावी ने र प्रशन आपे छे सवुति पेला भगवाननों प्रागर्ट्य भक्तना मनमा धाय वसुदेव जी एफ वेधी दिख्षाना माध्यमति देवकी जीना अंदर गर्ब स्थापित करे और सादेवकी सर्वन जगत निवास निवास भूता नितराम्न रेजे देवकी जीना अंदर भगवाननों प्रवेश थयो अजन्मा भगवान गर्बनों स्विकार करे और देवकी जीना शरेर नी एटली अलोकेक कांती वधी गई आखु कारा अग्रा मा जगमगावा लागी गई उकंस ने खबर पड़ी गई के मारा काल आना गर्बमा चे करें गई गई चे तुरक यह घरंतु इचिटार पड़ी जेट्रक ने जिली टो इचिश्आ करी गई तुरक टाहिकी जो पर भेच राउटि कुमगावेश दूसरी यह अग्री IGHवेशं यह श्ब्वि करेंगा अयस मारी में गर्वाननों नक्षमी दोश्ट्र थाई शी महाप्रभुजी एनू कारण बतावे छे कि जेना अंदर भगवान नो प्रवेश थही गयो होई एना सुरूपना दर्शन करीने बुद्धी परिवर्तित थही जाए एमा क्या आश्चरे छे आ प्रमान छे कि कुंस्नी बुद्धी परिवर्तित थे गई ए दीवकी जीना दर्शन करीने अने प्रतिक्षा करवा लागी गयो चिंत यानों रुशीकेशं पश्यट तनमयम जगत बस उढ़ता बेटता क्यांक अवाज थाए बदी जग्याए सी कृष्ण नू चिंतन करवा लागी गयो बदी जग्याए एने कृष्ण देखावा लागी गया आखु जगत तन मयम जगत आकु जगत एदना माटे कृष्ण में थेगे प्रभुनात जन्मनों समय आव्यों बद्धा ब्रह्मादी देवताओ मंगल समय जानीने भगवाननी गर्वस्तुती करवा माटे आव्या सोडश लोक माँ देवताओ भगवाननी गर्वस्तुती करी छे शी महाप्रभुजी एनो सुंदर भावनी रूपन करे छे के सूर्यप जे बेक काल छे एक शुकल पक्ष औने एक कृष्ण पक्ष काल बे प्रकारना बताव माँ आव्या छे शुकल पक्ष देवताओनों हितका करी छे अने बनने पक्ष माँ केटला दिवस होए तो के पंदर दिवस हो तो पंदर श्लोकों माँ देवताओनों भगवाननी घुति करी ने यह भावप्रगट करया छे के प्रभु आप देवताओना हमारू हित करवा माटे आपनो अवतार छे एटले पंदर श्लोकों मा स्तुति करी अने सोडमों श्लोक देव की जीना अभिवादन रूप मा आपे प्रस्तुत करे ओछे खुब सुन्दर स्तुति छे आओ एकाद बे श्लोकों मा आपड़े दर्शन करीए सृत्या स्त्या स्त्या मृत्तया की अईसाथ श्लोक में वह में। साथ्या स्थ्या साथ्या साथ्या मृत्साथ्या नेत्रम् सत्यात्मकंत्वां शर्णं प्रपन्ना सी कृष्ण गोविंद अरे मुनावी थे नात नारायन वासुदे सी कृष्ण गोविंद अरे मुनावी थे नात नारायन वासुदे वासुदे सी कृष्ण गोविंद अरे मुनावी थे नात नारायन वासुदे देवताव कोचे हे प्रभु आप सत्य छो, सत्य संकल्प छो अने सत्य आपनी प्राप्तिनु शेश कारण छे स्रुष्टिना पूर्व, प्रलैना पश्चात अने संसारनी स्तितिना समय मा आ असत्य अवस्थाव मा केवल आपज सत्य छो प्रत्वी जल तेज वायु आकाश आ पाँच द्रश्चिमान सत्यो ना आपज प्रभु कारण छो अंतर्यामी सरूप थी आपज बद्धिज ग्याई विराजमान छो आपज आ जगतना प्रभात सरूप छो आपनी मधुर्वानी आ प्रसम दर्शक प्रवर्तक छो ये प्रभु हमें बद्धा देवताओ आपनी शरण माँ छिये खुब सुन्दर देवताओ ये प्रभु नी स्तुती करी पूतानो देञ्य भाव प्रगट कर्यो शुबदेव जी कहे जे के राजन जे रोहेणी जे अजन्मा नक्षत्र छे जे नक्षत्र मा भगवान नी नाभी कमलती ब्रह्मा नो जन्मा थयो हतो ए रोहेणी नक्षत्र आव्यो अथा सर्व गुणो पेत कालप परमशोगना यरहे वाजन्म जन्रमक्षं शांतरक्ष क्रहतारकं सी क्रिष्ण गोरिंद अरि मूरारिं ए नात नारायन वासुदे दिशह प्रशुड गगनं निर्मलोडु गणो दयं महि मंगल भूयिष्ठ पुरक्रामग जाकरा सी क्रिष्ण गोबिंद अरि मूरारिं ए नात नारायन वासुदे अईया आश्लोक मां शी आचार जे सबोधनिमा भगवान ना विरुद्धर्मा श्रयना सुरूपन निरूपन गरिऊजे अतह सर्वगुणों पेतकाल परम शोगन सर्वगुण यूक्त शुभायमान परम काल आवियो सुंदर काल आविग जुवा जहिए तो आज भगवान ना जे प्रागट्टिनों समय चे ए मांगलिक कार्यों माटे प्रशष्त नती चातुर मास अने इमापन वर्शा काली आकाश पन स्वच्च नती पाणी ओपर जे जलाश है छे इमाए पाणी स्वच्च नो है वर्शा रूतुमा परन्तु ज्यारे भगवान नुँ प्रागट्टे ठयू एक काल भगवाननु एक मात्र सेवक छे अन्हे भगवान नुप्रागट्टे ठयू त्यारे 예क काल पुल कोताना उत्राएं आदि घुनों न लहिने साह प्रागट ठय गयो अलोकिक कालो नू प्रागेट्टे थे आ भगवाद नी विरुद धर्माश्री लीला छे शी रामचंद्रजी नू आप जन्वन समय जुओ तो त्याहां तो बधू अति शीतन घामा त्याहां चे वर्णन आवे छे बहु बधू सहज छे परन्तो अईयां विरुद धर्माश् आखो कृष्ण चरित्रत में जुओ क्यांक चीर खेंचे छे तो क्यांक चीर पूरे छे क्यांक अर्जुन ने युद्ध नी आगड़ लडवानू कहे छे तो क्यांक पोते रण छोड़ बनी जाए छे धाकुर जी की लीला सहर जैसे नहीं समझी साज आ सकते तो कृष्ण को जल सुन्दर थाई गयू सुन्दर इमा कमल प्रगट थावा थाई थावा लागी गया वववा यहू सुगस्पर्ष पुन्य गंदर भाष्ण जी अग्यश्च ज्रिजाती नाम शांद सत्र समिंधत जे कंसे अगनी ओल्वीदी दीती यक्ये शारा नी अगनी अपने आप कि बदी जग्या एने प्रसारित करी दिदो मंगला चारा भूमी मा थवा लागी गया मुमर्च मनयो देवा सुमनांसी मुदान्विताहा मन्दम मन्दम जल धरा जगर चूर नुसा गरुंच जारे प्रगुना प्रागट नो समय आवयो जे सुमनांसी छे सु रदय वाड़ चे सुमन वाड़ा छे एवाद जेवी जीवो ना रदय मा मुदान्विताहा एवना रदय मा आनंद थे ओध प्रोथ थे गए यहनु रदय आहलादत बनी गए अने मन्दम मन्दम जल धरा जे जल धर इटले शू तो के वादड़ाओ वादड़ाओ शू करे छे जगर जूर चनु सागरम सागर ना तटु पर जईने मन्दम मन्दम जल धरा शू महाप्रभुजिय अध्भुत अईयां भाव प्रगट करे ओछा ए जल धरा ए वादड़ केवा छे नील वर्णर जारे वादड़ाओ मा जल भराएलू होई तो ए नीड़ा होई थोड़ा श्याम होई न अवे जार्सुदी भगवान नू प्रागटी नतु धरू त्यार्सुदी नील वर्णर ने और प्रशुष्त मानी ने एनो त्याग करवा माओ तो एनी निन्दा करवा माओ तो पर आजे आहां वादड़ा जुए चे के भगवान नू प्रागटे थरे उँछे अने आगर जहीने जारे कवी लोको भगवानना स्वरुपन वर्णन करशे त्यारे सु केशे मेगवएनम शुभांगम के ठाकरजी क्रिश्न केवा छे के मेगना वर्ण जल दर वादड़ा जेवा छे और ज्यारे अमारा नामनी उपमा भगवान माटे थशे तो अमारू जन्म पन सफल थाई जशे एटले ए वादडाओ केवल मंद मंद वृष्टी करेचे आम पूरा ए जल ने छोड़ता न थी काणके जल वदारे छोड़ी दे तो तो वादडड सफिक थाई जाए एवल मंद मंद अने इस सिंधू पासे जहिने साधर पासे जहिने कही रहा छे के आज ये तो हम अमारा माटे अमारू जे शब्द छे अमारू नामनू प्रयोगपण ठाकुर्जी माटे थशे अने तारा करता वदारे विशेष्टा छे ए वादडड़ानी वच्चे जारे ए विजली चमक्षे तो ठाकुर्जी एक लाने ठाकुर्जी स्वामनी जी साथे लीला करे छे ए बुंदन बुंदन बरसे में गा कजरारी कारी बदरिया ऐसे नाचे मोरा मनवा जैसे नाचे मोरा मनवा जैसे बन में मोर पपी हा बुंदन बुंदन बरसे में बुंदन बरसे में देवक्याम विश्रूपिन्याम भगवानना अलोकी गतेज थी आखु कारा अग्र प्रकाशमान थे गयू रात्रीनों समय भाद्रपद मास भगवान इनना समय प्रगट थी गया चत्रूबूजू सरूप थी चार भूजा थी आप प्रगट थया कार्ण के चार मुख्य कार्य चतूदू पुर्शार्त सिद्ध करवा माटे धर्म अर्थ काम मुख्ष तमाद्भुतं बालकं बुजेक्षणं चत्रूबुजं शंख गदा युदा युदं श्रिवत्त लक्ष्मं गलशोविकोस दुभं विदांबरं सांध्रपयों दसोभं से क्रिष्ण भूपिंद हर्थे मुणारी एनात नारायन वासुदेवा काराकरामा प्रगठ्थया केवा बालक चे के तमद्भुतं बालकं मुझेक्षणं बाले बाले को ब्रह्मा ब्रह्मांड विक्रोह यस्य जेना बाल बाल इटले के रोम रोम मा ब्रह्मांड समावित छे एवा ए बालक रुपे कारागरमा प्रगठ्थया बाला नाम अपी कम सुकम यस्मा दीती बालह को ब्रह्मा यस्य अत्यांत मुख्ध गोप बालको ने आनंद आप वाड़ा ब्रह्मानंद आप ह वाड़ा अब आ एवा बालक औ가 पूर्वजन्मनु स्मरण करावियू के प्रथम तमें प्रिष्णी अने सुत्पा हता प्रिष्णी ना गर्ब रूप्ती हूं प्रगट थयो तो त्यारे तमारी अंदर पुत्र भढ़ाओ जागरत नतो थयो तमारी अंदर महात्म ज्यान हतु येटले हूं बीजी वकत अधिति अने कश्यपने क्या उपेंद्र भावना रूपमा प्रगट थयो ते समय आपनी अंदर पुत्र भाव जागरत नतो थयो अने हवे त्रिजी वकत हूं प्रगट थयो छू अवे मारी आज्या छे क्या आप हजी सुधी ब्रह्म भावती दो भजी ने आव्या छो परन्तो हवे आप पुत्र भावती मारी सेवा करो इत्यक्त्वा सिद्रिस्तूनि में भगवान आत्म मायया वित्रो संपशतो सध्यो बभुवः प्राकृत हर शिशरू जोत जोता मा भगवान शिशरू थाई गया वे भुजा डारन करें दी बभुवः प्राकृत हर शिशू थाई गया भक्तो नी अनुसार पोता नी प्रकृति स्विकार करें दी साधन मारगमा एउँ होए के जीव भगवान ने मडवा जाए तो एवा निसाधन भक्तो माटे प्रभु आप प्रगट थाए छे एना माटे एनी प्रकृती ने प्रभू физिकार करें छे हुरने जारे प्रभू प्राक्रत शिशू थे गया तो जह अजण मा서 जरत पन लागे छे हवे इने तरस पन लागे छे हवे इने बिलाडी थी बीग पन लागे छे हवे इने ठंडी पन लागे छे हवे इने गर्मी पन लागे छे यथा देहे तथा देवे कारण के आपने बदा प्रकृती थी वश चीये तो प्रभु आपड़ी प्रकृती ना ठाकने खोडा मा लईने ठाकर जी ने पधरावी ने एक टोपली मा पधरावी अलालने अने सीधा यमना जीना मारग थी जह आपे आग्या आती कि मने गोकुल लई जाओ तो ए बांसनी डलिया मां माथा उपर पधरावी ने आप गुकुल तरफ पधारी गया छे पने एज समय यम्नाजी नो बहाव वद्यो ठाकुर जी ना चरशपश करवा माटे मगोनी वर्शत सक्रुद यमान उजा यम्नाजी नो इटलो भयानक प्रवह वदी गयो श्री महा प्रवुजी तियां बतावियो के एक स्वभाविक क्रूरता तियां जुवा मड़ी यहां एक विचार आवे श्री महा प्रवुजी बहाव बताव यम्नाजी मां क्रूरता होए तो के हाई एक क्रूरता छे पन केवी क्रूरता छे के जे भगवान औने भक्तना मिलनने अवरोध रूप जे भक्तोना जे दुर्गुण छे ए दुर्गुणों ने कुरूरतार थी मारवा वाड़ा श्री यमनाजी छे काण के एना माटे कुरूरता तो जोई है न कोई वस्तुनो नाश करवो होई तो कुरूर जोई है तो एवाश यमनाजी जो यू के ठाकुर जी ब्रज पधाराव माटे उतावड़ा छे त्यारे आपे मारवा आपे दिदो यमनाजी विचारेओ के जारे सितापती शी राम चंद्र जी जारे समुद्र मार्ग नो आपे तो समुद्र ने सुक्वी दिदू तो हूँ तो साधार के समुद्र नी कान के बधी नदियों समुद्र नी पत्ति केवाए तो जो हजारों गोपियों ने मढवा माटे मारूशू ससे विचारी ने यमनाजी मारग आपे दिदो अलग-अलग भाव शे यमनाजी जे मारग आपे ओछे एन भाव शे आचारे च्रण बताव्या से कन्याने लईने सीधा आप मथ्रामान आवया जिया माया काराग्र मा Además या मारवा मांटे आव्यों माया कह चहिओ आपड़े गोकुल मां आनंद लेवा माटे चालिये जारे नंदराईजी नी बहें नाएश यशुदाजी न बगल मां सुन्दर नाना लालन ने बोढ़ेला जोया एटला आनंद मां आवे गई दोड़ती दोड़ती सवार न समय चे नंदराईजी अशुदा नंदराईजी गायोनी सेवा करी रहा चे गोशाडा मां चे बाबा बधाई हो बधाई हो तो के का भयो तो के आपने जो गायन की संतन की सेवा करी वाके फलसुरूप आपके हाँ पे सुन्दर लालाको जनम भयो बहुत बहुत बधाई दी मंगल वदाई सामबरताज शी नंद राय ची ये मंगल अस्नान करया अने नंद मोहसव ने तैयारी प्राड़म बढ़े नंदस आत्मज उत्पन्ने जाता लादो महामना आहुय विप्रयान वेद ज्ञान सनातर श्रुचिर लंकृत हुआ मंगल अस्नान करया ब्रामणोंने बोलावया केवल लौकी कृत्त थीज आपे उत्सव नथी मनावयो अलोकी कृत्त थी पन शास्त्रुक्त विजी गधान अनुसार आपे नंद उत्सवनु आयोजन सनिश्चित करयू बदा गोपी ग्वाल बदा मडीने ठाकोर जीना दर्शन करवा माटे नंद यश्वदाने वधाई आपवा माटे गागर सामकरी बदी जुटावी ने सुंदर सुंदर शिंगार धारन करीने सुन्दर सुन्दर हार माथा उपर सेंदूर नूतन वस्त्र आदी धारण करीने यशुदाजी न वधाई आपवा माटे नंद महल तरफ जही रया छे अने नन महोसवनों आनन मनावी रया छे आपने पनाओ थोड़ी बार नोचे समय छे थोड़ी बार ए ब्रजबकतों साथे नन महोसवनों आनन्द लिए अने नन महोसव पशी तरतज आपणे पुझ शिना आईशिरवचन आपणे श्रवन करीशू जावूं मारे लटके ने मटके रे मोहन वर जोई जोई मन अटके रे मुहन वर जोई जोई मन अटके रे पाये ने पुरीया छमके रे पाये ने ने पुरिया छमके रे श्रीगोपुल सासरिये जाहूरे आणू मोहनवरनू माप्यूरे लक्यूश्री हस्ततनू भाव्यूरे श्रीगोपुल सासरिये जाहूरे बदायोपुल सासरिये जाहूरे बदाताली सासरिये जाहूरे बदाताली सासरिये जाहूरे लग्याग्यूरे यजी जाओने अव्यूरे आभूशन पहर्या छे अंगेरे सखी जन तो हे छे इसंगेरे सखी सव सो बेछे संगेरे मोहानवर जोई जोई मान रंगेरे मोहानवर जोई जोई मान हर खेरे मोहानवर जोई जोई मान हर खेरे मोहानवर जोई जोई मान हर खेरे शीगो फुलसा सरीय जाओ रे ये हो आजेवधा मनारे गो फुल गामना आजेवधा मनारे गो फुल गामना ये हो आजेवधा मनारे गो फुल गामना ये हो आजेवधा मनारे गो फुल गामना ये सावसवार नाज सोदाज जाग्या ये क्रिष्ण मुक जोई हर काया वदामनारे गो फुल गामना क्रिष्ण मुक जोई हर काया वदामनारे गो फुल गामना आजेवधा मनारे गो फुल गामना आजेवधा मनारे गो फुल गामनारे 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 गो फुल गामना आज रेको कुडियामा नवरंग नोबत वागे जो आज रेको कुडियामा नवरंग नोबत वागे जो आज रनायू वागे रे नंद जिने आगडे आज रनायू वागे रे नंद जिने आगडे आज रश परीने उपा व्रजनी नार जो आकलस भरीने उपा व्रजनी नार जो आतोरणी आपा जाने नंद जिने आगडे आतोरणी आपा जाने नंद जिने आगडे आपीड घणेरी नाचे गोपी गवाल जो आपीड घणेरी नाचे गोपी गवाल जो आसाथिया पूर्यारे नंद जिने आगडे आसाथिया पूर्यारे नंद जिने आगडे आरे गोपुड माज दिवाली प्रगट तयावन माणी गोपुल माणी आरे गोपुड माज दिवाली घर घर थी गोपी ओ आवे मन गमता साज सजावे वालम जिना गित गावे गोपुड माज दिवाली ए नंद जिना नंद बयो जेकनिया लालकी ए नंद गेरा नंद बयो ये हाथी कोड़ा पालकी जेकनिया लालकी ए नंद के आनंद बयो जेकनिया लालकी ए नंद के आनंद बयो जेकनिया लालकी ए जवानें गुलट्टू पेडा उटन को लापसी ए नंद के आनंद बयो जेकनिया लालकी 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 ए यशोदा को लालो बयो जेकनिया लालकी ए नंद के आनंद बयो जेकनिया लालकी ए नंद के आनंद बयो सब वाल नाचे को पीगावे प्रेम मगन कजुका हतन आवे हमारे रायकर दोटा जायो सुनी सब लोग बढ़ायो सब वाल नाचे को पीगावे नंद के आनंद भयो देखनिया लाल गे हती दिये गोडा दिये तोर दिये पाल गे सब ग्वाल नाचे गोपी गावे प्रेम मगन कजुका तन आवे प्रेम मगन कजुका तन आवे अमरे रायकर दोटा जायो सुनी सब लोग बढ़ायो सुनी रायकर आवे ऑंतुको प्रेम मगन कजुका तन आवे लेम बदन दुका दने आवेन देगे एए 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 ए अशाडू चारव मेग मला आव बनी बहारं जलदारं दादुर्डंकारं मयूर पुकारं तड़तातारं विस्तारं नलाई सबारं प्यास अपारं नंद कुमारं निरक्यारी कहे रादे प्यादी में बलहारी को खुले आवो गिरिदारी रे जिरे को खुले आवो बोला सिकृष्ण कनिया लाल की जै दंद के आनंद की नहन मासों की सभी वेश्णवको बदाई हो सिकृष्ण कनिया जालाल की जै आप बड़ादा पुताना स्थानुपर पृपया बिराजी जाज़ों यदा शिग्र बोलो सी कृष्णा कनायालालालकी जै नंद घर आनंद भयोंजे कनायालालकी सी कृष्णा कता मद्ये शीजा प्राकोजी नंद उत्सव अई भाव भेर आपने नंदोत्स व ठाकोजी नो प्रागट्ट नो उत्सव मनावयो कता उपक्रमने आगल धपावता पहला आप्शिवानी आग्या प्रमाणे आशिर्वच्चनो दिवेवाद सत्संग शी कर्ष्चन कताम्रत अने शी गोविंद कुंज हवेली नू निर्मा सुन्दर मजानों सुयोग छे चार चार आचारे वर्यो नित्य रूतन आशिर्वच्चनो द्वारा प्लकरणों ने पावन करिया आजे आजे आधर्मसबामा आ कथा सत्त्रमा विशेश क्रपास रूपे पुझे दादर्शी ना जेस्ट आत्मज पुझे पास्ची हरी जी महोदेशी बिराजमान चे अने हरिदादा आप्षिमान ना जेस्ट पराता समुझीत आ हवेली निर्मान नी प्रक्रिया अने ससंग सत्रन आयोजन पाचल जेमना दिव्य विचारो जेमनू दिव्य आयोजन चुपायलू समायलू छे एवा कुझ बाद गुस्वाविश जी महोदेशी बिराजी इच्चे त्यारे आओ अपने सव आपना शी चोड़ो माविंती साते अपने विनंती करिये के प्रवहो आपना दिव्य वश्चनाम रतों द्वारा अपना आशिर्व चुनों द्वारा अमारा करणों ने पावन करू पुझेशी हरी राइजी जय गुलो श्री गोवर धन नाथ की जय बे मिनिट माटे बदा बेशी जाओ प्रशाद नो वित्रन पशी करिये आपने बेशी जाओ बदा शान्ती दे बलो भागवत भगवान की जय बलो स्री कृष्ण का नईया लाल की जय आज के आनन्द की जय सच्चिदानन्दरूपाय विश्वत्पत्यादिहे तवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयंनुमा प्रभुर्नन्द कुमारो में झाल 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 प्रभुर्नन्द कुमारो में स्वामिनी विश्भानुजा कृतार थो हम कृतार थो हम कृतार थो हम नसंशया भुष्टि मारगी असरवक्य करुणारस पूरित श्रेश्ठ फल प्रदाताच तस्मै श्री गुरुवे नमहा श्री वाक्वत ये नमहा श्री मदाचार्य चर्ण कमलेप्यो नमहा श्री गोपिजन वल्ल भाय नमहा अत्रेव थुड़ुईको बिराजमान प्रातस्मर्णिय परमपुज्य पुज्य विश्ववन्दनिय पुज्य श्री दादाजीन युगल चनार विंदमा कोटान्य कोटी रंडुत प्रणाम करुछु। आचार्य पीट निश्व भाय मान एवा परमप्रिय लगु ब्राता चिरायुष मान श्री गोवर्धनेश जी महदय समुपस्थित चिरायुष मान परमप्रिय लालन श्री वर्जाधिश जी महदय भुदेव गन तेमज श्री गोविंद कुञ्ज हवेली ना मुख्य प्रबंधक महामनुरतिय वाव। परम वैश्नव श्री रमेश भाई धडुक तेमज तेमनों समस्त वैश्नव परिवार। आक्रश्न कथामृत महोस्तवना जेव सेवार्थी वन्या जिमने भगवद प्रिणा थै अने जेव आगर आव्या एवा मनुरति परिवार। परम आत्मिय परमस नेही सेवा परायन निलेश भाई धडुक तेमनों समस्त वैश्नो परिवार। आप महोस्तव समेतिना सैयो जक्त एवा प्रविन भाई रयानी तेमनों परिवार। समेतिना सर्वे सेवा परायन भाईयो तथा बहनों तथा आप सव अध्यन्त भावुक आनन्थी भरपूर। सेवा परायन सत्संग प्रेमी क्रिष्ण प्रेमी अत्यन्त जिग्यासु जेमने कथा अत्यन्त प्रिये छें। एवा आप सव शिवल्लबना लाडीला वहला वल्लभिय वैश्नो जनु। खुबज आनन्द आपने सव लई रहा छिए। हमना हमना अज अभी अभी क्रिष्ण ना नंद महोसवनो आनन्द आपने सवे मानें। मानो मन से में और आप हम सब आपने बद्धा गोंडल मा नहीं अपितु गोकुड मा अचिये एक एवो आनन्द। कार जारे जारे नंद महोसव जे जे स्थान उपर थत्तो होए ए ए स्थान गोकुड बनी जाये छे। आजे आपने आपने गोंडल पन गोकुड बनी गयू छे। अन्या आप सव गोकुड वासी बनी गया छे। भाग्यमा होए तो सत्संग मले। भाग्यमा होए तो सत्संग मा आवी ने बेश्वानू मन थाये। अन्या भाग्यमा होए तो जे सांब्डेलो सत्संग ए जीवन मा उत्रे। सत्संग मां आवू सत्संग मां बेशू अने सत्संग मां सांभडेली वातों ने जीवन मां चडिर्तार्थ करवू ए आवश्यक्त है साधारन जीव पत्री का वाचय ने विचार करें कि एक लिवस्तों जवुज पड़ से नाई तो अमारा फलाना वश्यक्तों ने खुटव लागी जैसे ऐला ने खुटू लागी जैसेP squishy पाड़ूसी ने खुटू लागी से सोसाइटी वलाने खुटू लागी जैसे कि बाजुमा जता छताइनों आव्या है सारू नहीं लागे साधारन जीव आउँ विचारे पन भगवद भग्त विचारे कि जोहूं कथामा नहीं जाऊने जोहूं कथामा नहीं बेसुने तो मारा क्रश्ण ने खोटू लागी जशे आ कोई साधारन कथा नथी वाला वैश्ण ओ आ मारा अने तमारा इष्ट नी कथा छे आ क्रिश्ण नी कथा छे एक साधारन वातो पन आपने केटली ध्यान थी सांबरता हो ये छिए मारी अने तमारी लोकिक वातो पन आपने केटला कान दईने सांबरता हो ये छिए केटलो रस लईने सांबरता हो ये छिए विचार तो करो आतो आपना इष्ट नी कथा क्रिश्ण नी कथा अने एपन सामे चाली ने आपने प्राप्त थायली कथा अईया बेसेला मोटे भागे जो लगन मा आपने जहिए तो कहवाए के जे लगन मा आवेला मेहमान होए ने एज मज्या मनता होए छे दोड़ा दोड़ी ओला जेनेतिया लगन होए ए करता होए खर्चो ए करता होए अने मज्या कोण माने विचारतो करो तो मैं केटला भागे शाड़ी जो खर्चो कोई करे आयोजन कोई करे मनोरत कोई बिजानो औने आननंद कोनो बोलो तो खरा कोनो आपणा बद्धानु आना शू करवानु छे बस घर ने ताडू मारवानु अने घरे थी निकडवानु आजू बाजू पाडोशी ने केवानु चालो कथामा वलो प्रसंग नती आओ तो भैया गोकूल कब चलोगे भैया कथामे कब चलोगे जैटला आपन वयश्णु नी डेलियो आवे बद्धान खकड़ाई चलो कथामे चिंध्वान approach छे वाला वयश्णु चिंध्वानiez पुन्य चु अपने आ आवी ऑन कोई नै लईने आवी अने तो एनाभाजनी कथामा अथी पन काहिं अन्श पुन्यना आपने प्राप्त थाई जेश है, आख्षण भांगूर जीवन मां, केतली ख्षण आपने जिविए छी है? जयसों किए एक विचार तो करो, एक्षण सुखनी छे, एक्षण दुखनी छे, एक्षण मान नी छे, एक्षण अपमान नी छे, एक ख्रण आनंद निक छे औने एक ख्रण कष्ट नी छे एक ख्रण भेगा थवा नी छे औने एक ख्रण छुटा पड़वा नी छे औने एज बद्धी ख्रणों मा सर्वोत्तम ख्रण कई आ ख्रण जेने आपने एम कई शकाए के धन्यतानी ख्रण आ धन्यतानी ख्रणों आपने जीवी रहा ची या कोई साधारन ख्रण न थी आप बद्धूज लखाई गयुँँ छे आपने करेला करमों लखाए चे पर क्या करमों है क्या करम नी नोध लेवाए चे शितम्हें सनान करो चो तम्हें सुई जाओ चो तम्हें खाऊ चो नहीं । नहीं जट्ली तमों तम्हें इन तुम्हां । इस्कॉट खर बेकात कराइन। एक शण नी नोंद लेवाई रही छे अने नोंद कोण ले छे मारा अने तमारा इस्ट क्रिष्ण लई रहा छे क्याक ने क्याक अहिया क्रिष्ण फरी रहा छे कोई नानकडा बालक स्वरूपे कोई वडिल स्वरूपे आ पोथी जी स्वरूपे कृष्ण फरी रया छे, कृष्ण जोई रया छे, कृष्ण साम्बडी रया छे कृष्ण तमने निहारी रया छे, कृष्ण तमारा भावने जोई रया छे आ कृष्ण कथा छे, कोई साधारन कथा ना से तमारी बाजुमा मानो वैश्नाव नथी बेठू क्रिश्न बेठो छे ये भाव साथे तमें आ कथा निश्रवन करो कि हुँ मारा बाजुमा कोई साधारन वैश्नाव नथू बेठो मारी बाजुमा क्रिश्न बेठो छे आ क्रिश्न कथा छे केवल कृष्ण नी वातों नथी जारे पन कथामा आईये त्यारे विचार कर जो केवल आ कृष्ण नी वातों सांबरवा नथी आवयो वो तो कृष्ण साथे वातों करवा आवयो छो आ सात दिवस आपने मुढया छे आ ओच्छा छे एटलो एटलो इसाव आपने आपवानों छेने वाला वैश्ण आ सात दिवस ओच्छा पड़ शे आ कृष्ण साथे नी आवातों छे अने विचार करो वाला वैश्ण आ बे वरश पछी लग भग तमें विचार तो करो कि आ समय जे वित्यों छे अने एस समय मा बस एक जवात आपने सांबडता आवया घर पे रहो घर पे रहो घर पे रहो मांड निकड़ा छे तो कची केम घर अटलो बदू वालू लागे छे आ डोड वरस आपने घर मात तो रहा ची अवे तो मोको मर्यो चे मेदान मा आवानू अवे तो विचार करो अवे तो आउसर मर्यो चे आपने आ स्थान मा बेश वानू अत्यार सुधी तो सोफा नीच शोभा वदार ता ता अत्यार सुधी सो करियो आपने बेवरस घर माज रहा चीए सोफा उपरज बेठा चीए पलंग उपरज बेठा चीए डाइनिंग टेबल उपरज बेठा चीए खाटले दी पाटले दी पाटले दी खाटले एज करियो चे मांड एसा अउसर मिला है कि घर को छोड के ये कथा मंडप में आने का आउसर मिला है आ ख्षणों धन्यतानी ख्षणों चे आ श्रद्धा मेडवनुस्थान चे आ भाव मेडवनुस्थान चे एक कवी बहु सुंदर कयो के श्रद्धाज मारी लई गई मने मंझिल सुधी श्रद्धाज मारी लई गई मने मंझिल सुधी रस्तो भुलाई गयो तो दिशाओ बदलाई गई अत्यार सुधी आपने रस्तो भुली गया आता एटला माटे आपने भटकता हाता पर हवे आपने मार्ग जड़ी गयो छे वाला वेश्णो आपने अंतर नो मार्ग जड़ी गयो छे वाला वेश्णो आवश्रक्ता चे शद्धाना दीपक ने आपना अंतर रदैनी अंदर प्रज्वलित करवानी ए धन्य दानी जे ख्षणों छे रितो सूख दूख आनंद शोक मोक ए बदी ख्षणों तो आवे ने चायली जाए इन्य आपने याद नथी करता पर अ जे ख्षणों छे वाला वेश्णों आपने आ ख्षणों भंगुर जीवन मां जे आपने आ सत्संग नी ख्षणों मड़ी छे क्रिष्ण साथे रहवानी जे ख्षणों मड़ी छे आप बधाने निवेदन करीश एक ख्षणों ने गुमावता नहीं आद धन्यतानी ख्षणों छे धन्यतानी एक ख्षणों ज मने मारा होवा पना सुधी लई गई धन्यतानीज एक खणो मने मारा होवा पणा सुधी लई गई हुँ कोण छुँ एनो अनुभव मने क्यारे थयो मारू जीवन शा माटे छे एनो अनुभव मने क्यारे थयो मारू कर्तव्य शूचे मारू धर्म शूचे मारी फरज शूचे एनी खबर मने क्यारे पड़ी कि जारे हुँ आ धन्यतानी क्षणों मा हतो जारे हुँ कृष्णनी सन्मुक हतो भाला वैश्णोव आ दुरलब अउसर छे घणु घणु आ साथ दिवस अंतरगत कह वाशे आप बधा ध्यान थी श्रमन कर जो मुख्य हे तु आपने सव जानिय कि श्री गोविंद कुञ्ज हवेलीनु निर्मान कुझे दादाजी तो घणी वकत आगिया करे इमना अंतरनी वाद प्रगट करे कि यहारे रात्री मा पोड़ता होय तो आपने वा स्वप्न मा दर्शन थता होय कि हुँ श्री प्रभु नी मंगला नी आर्ती करू छू कि श अचे प्रभु आपन वैष्णों बेठाए चे इमना रदय मापन एज स्वप्न प्रगर्ट थेए यहारे मंगला नी आर्ती ना दर्शन करू कि यहारे शंख नाद मारा कान मा पड़े क्यारे घंटा नाद प्रभु ना इटकोरा नो नाद मारा काने पड़े क्यारे मंगल घंट संब्धाए भाला वैष्णों होगे समय विति रहो छे शमय जैये पच्छताईये आच्छो साथ दिवस जे आपने मढया छे जे महमना पूरो मा आचारे पिट्स्ति केवाई गयू कि निश्चय लेवाना आउसर छे आसाथ दिवस आठ दिवस शा माटे आपने मढया छे के संकल्प लेवा माटे आओ जे जे पन मनोरत छे प्रगट करी दो आप बदा इच्छो जोने गई हैं हवेली बने ठाकुर जी जल्दी पधारे आप चाहू छने के जल्दी जल्दी पांच वरस्मां कि ट्ला वरस्मां मों तो को छो मैना मा थाओ जोई है कि पांच वरस मा करूँ जे के एक वरस्मां तो एना माटे आपने जुबा थाओ उपड़ से गिरिवर्द श्री गिर्राज ती जो ठाकुर जी उपाड़े ओपन टेको तो गोपी जनो व्रज भक्तो एज ग्वाल बाल सखाओ एज आपड़े होतो वाला वैश्णो आपने पन टेको जाप gün झे उपालानोंते थाकुर्जी येनी व्यवस्ता एज कर से पन आपडू कर्तव्य, ॶूँ छे कि महरे महरो टेको आप उनोहोंते जे पन मने सामर्थ्य आपियू थेज, जे पन मने शक्ती प्रबूए आपियू थे जे पन मने धन आपियू थे, एक ऐस्तों, याद आप जो सर्वस्प्र नति करवान। बद्दू नति सोपी देवान। पन जे आपण जे चे एमा थी एक नांगलेओ भाग। एटलो तो आपण शक्रीए के नहीं। बोलो तो करा। ज ये आपण आपण में मलीओ उचे बदू नति आपण। एमाद एक नानक्णों इस्सो एक नानक्णों भाग बस आपने आपना सद कार्य नी अंदर आ सद धर्म नी अंदर आ श्री निर्मान कार्य नी अंदर आ गोविंद कुंज निर्मान नी अंदर आपने एनो विन्योग करवानों छे आपने आपने आपना घर तो घणा बनाव् पड़ आतोशी थाकुर्जी नी हवेली प्रभुनु मंदिर आपने निर्मान करवा नुश्वने विचार दो करो कि ए सोडु फाजय कमने मड़्यु छे एक साधारन घर बनावू अने ठाकूर्जी नू मंदीर हवेली नु निर्मान करवा अनू सोभागे जो आपने मड़िव होए तो पछी आपड़ा थी पीछे हट नो थाई शके वधारे नहीं तो एक इट रूपण जो आपने जोड़ाई जहिए ते वैश्णों ता नू एक गाव्रव वाला वैश्णों आपने प्राप्त थाशे यहां उपस्तित बद्धाज वैश्णों नहीं काई सी नहीं तो हमारा आपना गोंडलनू गाव्रव तो में विचार करो रमेश्वेह अज्या करीए कि कि तमारे लाप लेवानों तमारे निर्मान करे यह नानों पाले नहीं । Approach यह तैयारज छे पर अमारा बद्धानी इवी भाव ना छे कि गोंडल अने गोंडल नी आजुब आजुनी वैश्णव सुरुष्टी आ निर्मान कारियनी अंदर जोड़ाई जाए कारण आवनार प्रत्यक वैश्णो ने वो भाव धो जो ये पन वैश्णो प्रभूना दर्शन करवा आवे इन्ने भाव थो जो ये कैया मारी हवे ली छे यह महारा ठाकूर जी बिरा जे छे तो एक एउँ एक आध्यात्मिक केंद्र भाला केवल हवेली नहीं केवल मंदिर नहीं अजना आ समय नी अंदर आवा स्थानों नी आवश्शक्ता बहु वधी गई छे दुस्संग ना साधनों वध्या छे जाथी आपनने दुर बुद्धी प्राप्त थाये छे एवा एवा साधनों वधतार गया छे अने एवा समय मा आवा हवेली आवा मंदिरो ना निर्मान थवा अत्यंत आवश्शक्ते गया छे तो वाला वईश्णों घणू घणू केहू छे पन आजे आ कथाना द्वितिय दिव से वह आप बद्धाने अनुरोध करिश आप बद्धाना उज्वड भविश्य माटे जे कारण के पुर्व मापन आ वाद खुबज विस्तार थी केवा महावी आती के हवेली मंदीर आवा आपना स्थानों आपना भविश्यनू निर्मान करे छे जो आपने आपनी संतती ने वैश्यनू बनावा इच्ता हो ये तो गोविंद कुझ आवश्यक छे तो पछी हवेली बनवू आवश्यक छे तो आप बद्धाज वैश्यनू ने आववान करिश अनुरोध करिश के आप आपनू मन मूटू राखो जेम नंद महोसव थयो अने नंद महोसव निया एवो उल्ले कुश्मत भागवतनी अंदर आवे छे के जातान लादो महामना के ते वक्ते नंद बावा केवा थया के महामन वाडा थयी गया इवनी पासे जे हतु ये सर्वस्व लुट्यावानू नंद बावाने मन थयो तो आजे नंद महोसव ना मंगल दीव से हुआ बधाने कहिश्वाला वैश्णवो के आप पन महामन वाडा बनी जो टीपे टीपे सरोवर भराए प्णाइया खाली टीपे टीपे थी काम नहीं था है इतला माटे गहने वखत गोविन्द कुंझ नी प्रचार यात्रा नी अंदर एक वागत में कही हती के फूल नहीं तो फूल नी पांखडी उनु तो एम कोई जू पांखडी नहीं तो छेल ले डांडी रूप पन जो आपने जोडाए जीए एक इत रूप्न जो आपन जोड़ाई जीए तो पण ये वैश्णों तानु गोरो आपने प्राप्त थशे अहीं यां कार्याले चालूज छे जेनू मन मोटू छे कार्याले मां चोकस जेसी कृष्ण करवा जजो जोड़ी जोए जाए आउक बच्चावि निकटि जाए नइक ये तमारी सेवा मांटे बेठा चे जह पर वैश्णों कार्याले नंदर बेठा 1000 अप धेनी सेवा मांटे बेठा चे आप भधाना उज्वर भविष्णनी योजना माटे बेठाच छे कि अमारा लायक का एक सेवा छे खरा जेम सेतु उबंधा तो अतो तो बद्धा एक एक पाणो इस समुद्र नी अंदर पद्रावे ओतो आप पाण आ सेतु उबंध नी अंदर चोकस पोता नी इत रूप जूड़ा है तो वधारे समय नो लेता साथ दिवसी यात्रामा अजे बिजो पड़ाओ बिजो दिवस आपने कथानू खुबज श्रत्दा भावती श्रवन करिऊ एक एक दिवसो आनंद ना आवे कानके क्रश्ण कथा छे घणाने तो एमके भागवत कथा छे एटले चोथा दिवसे क्रश्ण आवसे पर तम्हें बदा तो केटला भाग्य शाड़ी शो क्या बिजाज दिवसे क्रश्ण आवी गया नितो भागवत कथा हो एनो क्रम हो एक चोथा दिवसे जारे पत्री खा आने वाश्ण अप मेसेज गया अने लखवा माव कि नंद महोसो भीजाज दिवसे तो गुणाना मेसेज आवेया कि आजे भीजाज दिवसे नंद महोसो भै आम आचो अक्रश्ण कथा छे दश्मसकंद छे सूबोधनी जी छे तो इमा केवल क्रश्ण जच आप बदा महद भाग्या शाड़ी छो कि क्रश्ण ने सांभडवा आव्या छो अधिक ती अधिक वैश्ण वाक्रश्ण कथामा जोडाए लाब ले एज भावना साथे पांच तारीखे आ गोविंद कुंज हवेली नू भूमी पूजन पुजे दादा जीना वरत हस्ते करे एज भाव साथे मारा वाक पुष्वने वांग मैं स्वरूप श्रुद भागवत ना युगल चनार विनमा समर्भित करूज बोलो स्रीकृष्ण गनाया लाल की जै बोलो शिवल्लभादी श्रकी शिवागवत भगवान की जै आहता शी गोविंद कुंज हवेली ना प् पुझेपाद गोश्वामी शेहरी राईजी महोदैशी अपना वचनाम रतोरां तालियोना गडगारती वधावी आपने जीवे ससंग माटे प्रेरित्थवा उतकंठा आने इच्छा साथे निष्ठा पन होई तोज ससंग सुधी पहुची शिकाया यानि ससंग नो आलेक ज याग रता है वा मेसेज साथे आप शिमाने आपना वचनाम तुनों बोद अने साथी साथे शी गोविंद कुझे हवेली निर्माण मा अपनों योगदान होवुची जोई ये वा साग्रह वचनों साथे आपना सोवनों प्रवुद करियो अपना श्रीचरणों मा शाष्ट दस पंदर मीट ना विलम माते उतावल ना करिये हमना आज आजे जे चोरासी बस्तो बावन वैश्टों जमना द्वारा सेवा प्राप्ति थेचे हमना सनमान साथे इमने तैल चित्रशी माप्रोजियन सी गुसाईजी नू आप शिमाना वरदस्ते प्रदान करी अने परमभगवदी सी राजीव भाई जेवो लंडन यूके बेराजी चेमना प्रतिनीदी तरीके आजे प्रवीण भाई डढणिया उपस्ती चे निवेदन करीश के अग्यार हजार पैनी अमारा राजीव भाई लंडन वड़ा नी गोविंद कुंज हवेली निर्मान भेटना साक्षे तरीके प्रवीण भाई डढणिया मन्चस्त थाई पुजिशी द्वार आशिरत प्राप्त करशे शी प्रवीण भाई डढणिया एज रिते चोरासी बसो बावन वैसों नी शेडीमा परमगवजी चगनभाई मनुवर परम भगवदीय शी चगनभाई मनुवर गोंडल परिवारे उपस्तिच्चे एमने पन विलिंती करिश के जडपती मन्चस्त थाई आने पुजिशी ना वरत श्री अस्ते शी महाप्र जीनु तेल्चीत्र प्राप्तिकरी आशिवरत प्राप्तिकर्शे एमदे पन अग्यार हजारुपनी भेट द्वारा अमरा शी छगनभाई मनुवर परिवारे जयों गोंडल निवासी चे अग्यार हजारुपनी भेट द्वारा शी गोविंद कुझ हवेले निर्माण मां नो विनियोग कराव्यों छे एज रिते बस्तो बावन वैस्टोनी केटेगरी मा शी जैसुग जैसुग भाई वसोया हरी पर कालावड येमना प्रतिनी दी शी भगवान जी भाई मनवर जैसुग भाई वसोया हरी पर कालावड येमना प्रतिनी दी शी भगवान भाई मनवर ने मंचर सतवा निवेदन करिश आप रुवे आप्शिमान अनिडा पजारा तरेपन चालीस पचास परिवारो द्वारा इटोनी सेवर सुरूपे शी गोविंद कुझ हावेली मा विन्योग प्राप्त थेवोचे अनिडाना वैस्टनो परिवारो द्वारा पन चालीस पचास पचास गरो द्वारा इटो स्वरूपे शी गोविंद कुझ हावेली निर्माण मा योगदान प्राप्त सवुचे सवुना में आबारी ची है एजीते 222 वैस्टनो शेणी मा केतना बेन धिरुबाई वडो दर्या गोंडल एमना परिवार ना शी राजुबाई नत्वाणी एमना प्रतिनी निती तरीकाई उपस्तिचे इन्दे निवेदेन करिश के वो मन्चा सताई आने पुझेशी ना आशिरात प्राप्त करशे आप बद्दाद वैस्टनो वे भागवजी नी आर्तिमा पर समिली तवानूचे 8422 वैस्टनो नी जे योगदान शेणी ना बगवजी आशिरात प्राप्त करिया चे येमने भागवजी नी आर्तिमा पर समिली तवानूचे प्राग्जी भाई गामी ना सुपुत्र हीतेश भाई मित्रो आमना द्वारा 25,000 रुप्यानू वित्ती योगदान ताडियोना गण्गरात्ती वदावी अपड़े शी भागवजी भाई गामी येमना सुपुत्र हीतेश भाई द्वारा गोविंद कुझ हवेरी ना निर्माण मा 25,000 रुपनों योगदान प्राप्त थेऊचे हुँ येमने पन निवेदान करिश हीतेश भाई पोजेशी ना वरस्षी अस्ते शी माप्रोजी नों तेल चित्र ने आसिरवात रुपे उपड़ो प्राप्त करशे हीतेश भाई शान्ता बेन हरी भाई एजानी शान्ता बेन हरी भाई एजानी येमना पुत्र जीतेंदर भाई सेजानी शी जीतेंदर भाई सेजानी ने पन निवेदान करिश जमने 10 स्क्वेर फिट अलग अलग एकमोती गोविंद कुझ हवेले ना निर्माणमा इनित द्वारा पण चे स्क्वेर फिट द्वारा चे भूमी दान द्वारा पण चे अलग अलग क्षेत्र थी गोविंद कुझ हवेली निर्माण मा जुदा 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 एका मोती योगदान विनियोग प्राप्त थाईरों छे जीत्तन्रबाई सेजानी ने 10 स्क्वेर फिट निर्माण कार्यमा जुदान माटे मंचास्त थाई पुझेशी ना आशिर्वात ग्राण करवाने वदन करिश तो आहता मानुबा वगदियो जमना योगदान द्वारा शी गोविन्द कुझ हवेली नू निर्माण थवाजीरू छे कथा विराम संदर्वे नित्यकरम प्रमाणे शी भागवजी नी आरती मा आपने सव समिली तसु आपने ज्यापन चिये मनोर्थी परिवार ना शी रमेज भै दणुक मानिय शी रमेज भै दड़ूक परिवार माधी जे पड़ूक पस्ती थोय जड़पती मंच नजीक आवी यने आरती मात समिली तस आपने ज प्रकारे गोविन्द कुझ हवेली ना मनोर्थी परिवार ना शी निलेस भाई दडुक नो परिवार कांती भाई सुधानी नो परिवार सह मनोर्थी शी भाविन भाई कानाबार नो परिवार क्रश्य कर्थामत मोहत्सवना सुबेचक येवा अश्विन भाई रैयानी अने नैना बेन रैयानी नो परिवार भुमी पुजन ना मनुर्थियेवा 37 गंगडिया धसा परिवार आपकी जेपन भगवदियो आजे उपस्तितों ये सव ने शी भगवजी नी आर्थिमा समिलित्थवा साथे साथे जे छासाथ वैस्णों आर्थि पर्चात पुजिशी ना च्वानसप्रस प्राप्त थर्षे बहुत सुन्दर वधाई छे साथे साथे एक बिजी नानकडि सुचना चार चार आचारे सुरूपों ये बेराजी चे त्यारे आपना बालकों ने आपना संबंद दिख्षा पन प्राप्त थर्षे के वो सुन्दर मजानों सुयत गोंडन लागने उपस्तित थे हो चे तो जे पन वैश्टों परिवार ना भाइबेनों पोताना बालकों के परिवारिक जनूने सी ब्रह्मस संबंद नी दिख्षा प्राप्त करावाई चुकोई त्यां कार्यालेंमा नोंद करावी शक्ये चे एदया प्रकारे शिवलब पदार है अमारे आँगने रे आनंद आउसर थाले शिवलब मुँआ आ आपने आघमने नंट करार हूं पन शुब चे तो बालकों नी प्रद्रामणी पन आप करवाई चुक हो तो त्यां कार्याले मां नोंद करवी अने आप यह सिभागी बनी शेको चो आओ शिभागवजी नी आरती मां समिली थे ये आरती बाल क्रुष्ण की कीजे अपनों जन्म सुफल कर लीजे आरती बाल क्रुष्ण की कीजे स्रीज सुधा को परमदुलारों बाबा के अखियन को तारों गोपिन के प्राणन सो प्यारों इनपे प्राणन चावर कीजे आरती बाल क्रुष्ण की कीजे बलदाऊं को छोटो वैया कनुवा कही कही बूलति मैया परममुदित मन लेत पलैया ये छबिने ननमे बर लीजे आरती बाल क्रुष्ण की की जे परम ग्रुपाल श्रिवल्ल बनंदन करत ग्रुपानि जहस्थ देपाद जे जन सरन आये अनु सरही ग्रैशो पत सीगो वर्धन नात परम उदार चतुर जित्तावनी रागत भवदार आवय जान। बज क्रिष्ण दास आज सबसरही जोजाने स्री वीटल नात परम ग्रुपाल श्रिवल्ल बनंदन करत ग्रुपानि जहस्थ देपाद ब्रडईन चरनन गेरो परोसों द्रडईन चरनन गेरों श्री वल्ल बनंक चंद्र चताविन सब जुग माज अतेरो बरोसों द्रडईन चरनन गेरों साधन ओर नही आकलिवें जासु ओत निवेरों सूर कागे द्रिविद आंधरों बीन मोलको चेरों बरोसों द्रडईन चरनन गेरों द्रडईन चरनन गेरों झाल झाल